your future is created by what you do today not tomorrow मतलब आपका जो भविश्य हैं लोग अक्सर भविश्य को ले करके चिंतित रहते हैं वो उससे बनता है कि आप आज क्या कर रहे हो कल आपने क्या किया था पहले आप कितने अच्छे थे इससे कोई मतलब नहीं नमस्कार साथी हो मैं राजकुमार आप सभी का सोगत करता हूं अपने परिवार पीवी आर श्टडी में तो प्रिये चात्रों जैसा कि आप सभी के लिए एक विसेस बैद चल रही है मैत की इस्पेसल कलास बेसिक मैत यह सभी चात्रों के लिए है चाहे आप अध्यापक बनना चाहते हैं आप पड़े अधिकारी बनना चाहते हैं आप आर्मी में जाना चाहते हैं पुलिस में जाना चाहते हैं मतलब कुछ भी करना चाहते हैं अगर आपको मैत नहीं आती हैं कई र पढ़ेंगे आपका जो बैस चल रही थी उसका आज पार्ट नंबर 14 है यहां तक दिख रहा है न देखिए आज कौन सा है पार्ट 14 है और हम सभी स्टार्ट किये थे नंबर पर है उसी पर अथारित है थो नंबर में हम लोग क्या पढ़ tiếp आज क्या पढ़ना है इतरको टॉपिक हम हम है यहां पर है यहां बातों टेल नमबरалог और सब्सेंट नंबर प्लेंगर और श।भल अधिकane इसमें इंकडाल दीए तो द्यान दीजिए सबसे पहले हम बात करेंगे complex number के बारे में सबसे कम 10 या 15 बोल द्यान दीजिए यहां पर आप सभी लिखिए पर टाइटल लिखिए क्या लिखेंगे complex number आप काफी लोग परेसान हो रहें कि यह इंगलीज में लिख रहें मुझे तो आती नहीं है कौन सी बहां साभी यह आम तो इंदी जानते हैं यूपी वाले हैं भिहार वाले हैं तो बिल्कुल टेंसन मतलो भाई बंगाल वाले और आसाम वाले को भी मत भूलो दोनों language लिख इस नाम से कुछ चीजें आपको समझ में आ रही हैं अगर आप इंगली थोड़ा बहुत जानते हो हिंदी में तो फिलहाल कम समझ में आएगा या हिंदी में भी आप समझ सकते हो देखो यहां पर लिखा समिस्र जो लोग हिंदी पढ़ें संधी और उनको पता होगा देखो मिस्र ना आपने पढ़ा था मिस्रित भिन मैंने आपको बताया था ना मिक्चर जी से जानते हो मतलब कोई भी बस तुमें धेर सारी चीजें मिला दी जाएं तो उनको क्या बोलता है मिक्चर ना अब देखिए यहां पर समझ यह कैसे समिस्र ना तो चीजों का मिक्चर तरह अलंतर है न तो इसको पहले आप लोग इकजांपल से समझ लीजिए ठीर आप कोई मतलम है विसेश रूप से लेकिन मैं बता दूँगा जैसे यहां पर लिखा थ्री प्लस टू आई अब आप कहोंगे यहां पर कौन सा मिक्चर है यहां पर तो कुछ दिखी नहीं रहा है तो नहीं लग रहा है लेकिन है जैसे अगर हम यह नंबर देखें और यह यह दोनो वैसे complex नंबर पढ़ने के पहले आपको real नंबर और imaginary नंबर आना जरूरी है तो फिलहाल हमें लगता है पिछली कलास में मैंने पढ़ा दिया था अगर नहीं पढ़ाया था तो आप बता दिजिएगा comment करिएगा आपको मिल जाएगा वो ठीक है तो real नंबर अगर इसकी हम imaginary नंबर है न जिसे क्या बोलते हैं कालपनिक संख्या तो फुल मिला के यह मतलब है कि वस्तविक और कालपनिक दोनों को एक में मिला दिया जाता है तो बन जाती आपकी complex नंबर या समरिश संख्या तो इसे क्या बोलते हैं imaginary नंबर मतलब की कालपनिक संख्या इसे आप हलका बाहर निकल गया लेकिन पूरा दिख रहा है यहां पर लिखा है काल्पनिक तो यह हो गया इसके बाद अगला हम लोगों को क्या पढ़ना है लेकिन मैं थोड़ा सा यह नंबर के बारे में आपको पता देता हूं इमेजनरी नंबर आखिर यह कल्पनिक संख्या क्या होती है क्योंकि यह थोड़ा सा अजीव क्या लगता है कई बार समझ में नहीं आता है तो यहां पर आप लोग ध्यान दीजिए उसके पहले बाद में लिखाऊंगा वैसे दोनों की वास्तबिक कल्पनिक और यह संब्रिस सबका उदाहरण में लिखवा दूंगा पहले आप यहां पे समझ लीजिए फिर उसके बाद उदाहरण और परिभासा सब हो जाएगा जैसे नाम से असवर्ष्ट है कल्पनिक संख्या जैसे कल्पना कर इमेजन करीे कि हम इलें इसके परदान मंठरी होते हम अपने आपने के परदान बन गये होते हैं झोंपना करते हैं की तर आम करता हैं कोई बिद्रेम है इधर साइड में देखिए कालपनिक संख्या मतलब इमेजिनरी नंबर इसका जो रूप होता है अगर आप कहीं भी देखोगे ढूड़ोगे आपको मिलेगा आई का इसक्वायर इपल माइनस कवन या फिर जो आप सिंपल में अभी तक पढ़ते आयो इधर से इसक्वायर जब हटेगा इधर क्या हो जाएगा वर्गमूर लग जाएगा और यह हो जाएगा इसका एक परकार से क्या है वह खोटा है बस इतना समझ लो कि कहीं भी अगर आ इसक्या तो अगर इसकी गहराई में जाएंगे तो बहुत बड़ी कहानी है हम पढ़ रहे हैं बेसिक में तो हम इतना जादा गहराई में जाने वाले नहीं नहीं तो फिर उपर से उड़ने लगेगा समझ में आएगर नहीं तो उतना ही पढ़ेंगे पर जितना हमें यहां जरूरत देखिए इनके अगर हम कुछ और भी जांपल देखें तो जैसे मानलो अंडरूट माइनस का 25 यहां से यह समझने आ रहा देखो एक चीज़ आई सिंबल है किसका कल्पनिक नंबर का या इमेजनरी नंबर का सिंबल है आई तो यहां पर यह समझने आ रहा कि अंडर लें लेकिन आको दिख नहीं रहा है इसको हम एसे कर सकते हैं कि नहीं इसको हम लिख सकते हैं और email यह सकते हैं कि माइनस कई तो 35 हो जायाएगा वहीं लेकिन कुछ लोगों को अगर इसमें भी अपच्छ हो रही नहीं समझ में आ रहा है तो ऐसे भी कर सकते हैं इसको अलग कर दो और इनको भी अलग कर दो भाई यह लो यह भी तो वहीं हुआ इस तरह से आप यहां से समझ गए इसका क्या हो जाएगा वर्क पूल अराम से आजाएगा चुकि यह परफेक्ट रूट नंबर है पूल वर्वर्ग संख्या है तो इसका तो पांच हो जाएगा लेकिन जो माइनस का यह वन फसर आये क्या है आप यहां देखो इदर यह आई आप यहां पर आई लिख सकते हो ना तो फुल मिला करके समझ में आगया फाई पाई क्या है एक इमेजनरी नंबर है एक कालपोनिक संख्या है यहां पर जो मैंने लिखा था वह ही यहां भी है बस इसका थोड़ा अप्ग्रेट फाम है ऐसे मान लो मतलब नहीं अप्डेट इसको लिख लिजिए और अगर आप इस वीडियो को यूटूब पर देख पा रहें तो पीवियार स्टेडी लहाबाद की चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करिए जिसे कि आप देली पढ़ पाएं और ऐसे आसानी से घर बठे सीख पाएं अगर आप फ तो बस वैसे यह एक ही चैनल है जो कि प्लेटफार्म कोई भी ओ नाम होई है आप अनेकडमी पर भी पीवियार स्टेडी को फॉलो कर सकते हो वहां भी नाम होई है उसके बाद इसमें हमें जो पढ़ना बहुत आसान आसान है लेकिन कुछ लोगों को अभी इसमें समझ में तो हम थोड़ा और भी जमपल उनको बता देते हैं जैसे देखिए इसमें आप और भी बहुत सारे नंबर ले सकते हो कोई भी नंबर ले लो जैसे मान लो कि हमने अभी एक दूसरा नंबर ले लिया अभी आसान आसान ही करेंगे क्योंकि अगर सुरू से ही कठीन ले लेंग अगर आप चोटे चोटे टापिक करोगे तो नींद नहीं आएगी और बाकी अगर आप समझ कम रहो और कर कुछ और रहो तो फिर नींद आएगी बहुत अच्छी फिर मजा नहीं आएगा इसको भी हम ऐसे कर सकते हैं। शेशों पच्शीष और इसको जैसे अभी मैंने बताया था मैं 625 अगर चाहो तो इसका वर्ग मूल आप निकाल लो इतने का इसको तोड़ लो अच्छे से अलग अलग ही कर लो यह इसका हो जाया का 25 और यह आई हो गया तो 25 आई हो गया यह क्या है इमजनरी नंबर है नीचे हमें लग रहे है आप लोगों को नहीं दिखरा है तो इसको चलो हम थोड़ा सा आगे कर देते हैं दीक तो ऐसे रहा ही है फिलहाल इधर साइड में कर लेते हैं इसको मिटा देत हैं आप सभी को समझ में आ गया कि आई स्वायर जो है वो क्या होता है 1-1 के बराबर होता है तो इसको हम यहां उपर साइड अगर लिखें तो ऐसे लिख सकते हैं 625 और यह अंडरूट माइनस का 1 325 का वर्गमूल क्या होगा 25 होगा क्योंकि 25 का उवर्ग 625 होता है और यह पुड़ा कर लो एक लाइन और बढ़के 25 आई क्यों हो गया क्योंकि जो कहां गया यह इसका मान आई होता है अभी स्टार्टिंग मेंने लिखा था तो यह आपका हो गया तो अगर आपको समझ में आ गया तो आप सभी जल्दी से कमेंट करके बताए और नंबर इवेन हम लोग सीखेंगे क्योंकि यह कलास वो बच्चे पढ़ते हैं जिनको मैथमेटिक से नहीं आती है और वो सीखना चाहते हैं देखिए टाइटल यहां पर मैं लिखरा हूं यह टॉपिक है आज के धियान से देखो आप लोग यह बताओ क्या यह रेड कलर दिख रहा भाई क पहेंगे बिल्कुल गहराई से जीरो से उसके बाद हम पढ़ेंगे और नंबर आट नंबर के मतलब होता है बीसम संख्या क्या होता भाई बीसम संख्या क्लास को पूरा इंड तक देखना मैं अभी भी बता रहा हूं तुमें ठीक है बिल्कुल जाना नहीं छोड़के इसक को आप लोग लिख लीजिए देखिए चारो यह हम आप पढ़ेंगे पहले स्टार्टिंग में प्राइम नंबर मिंस अभाजे संख्या कंपोजिट नंबर यानि की भाजे संख्या ध्यान से देखना बिल्कुल समझने की कोसिस करना बहुत ही आसान है यह आपके भाजी बना रहे हैं तब भी गाउं में लो गुबाल गुवाले के भी खाती है पूझ के भी खाते है मतलब समोश भी बनतार बहुत सारी चीज़े बनती हैं लेकिन अगर कोहों तो अक्रेले ळृण तो कोई जलदी नहीं खाता है तो कलमिला के इसकinku यह यह की जो basic तका यह वैसे तो जैसे इस समय जमाना टेकनिकल हो रहा थोड़ा-थोड़ा स्मार्ट होड़ा वैसे हमें भी होना है पहले तो हम लोग यह पढ़ते आए हैं कि वह संख्य। जो दो से पूरी तरह से विभाजित हो जाती है वो समसंख्या एकालाती है मतलब दो से भाग करने पर सेसपल जीरो आ जाए तो वो समसंख्या है लेकिन ये जो सिस्टम है ये हर जगा काम तो करता है लेकिन थोड़ा बड़ा लगता है जैसे 18 लिखा है ये sum है या बिसम है इसको जानने के लिए हम क्या करते थे पहले ये 2 से भाग करते थे तो 298 और ये 16 पल 0 आ गया मतलब ये sum संख्या है अगली संख्या जैसे मैंने लिख दिया मानलो 13 अब ये sum है कि बिसम है इसको भी 2 से भाग करते थे और अगर 16 पल 0 नहीं तब तक चल गया अब अगर ये नमबर आ गया 190572154 अब भया इसको कहो कि टू से भाग करो तो आज कल कमपटीटिव जीवन चल रहा है इसमें दो से भाग करेंगे तो कम से कम दो मिनट लगेगा और उतना देर में तो कमपटीशन में हम लोग गड़ बड़ा जाएंगे तो इसके लिए अब हम आपको कुछ इस्पेसल तरीका बताएंगे थोड़ा सा अलग आप समझने की कोसिस करो इधर साइड में आप ऐसे समझलो कि वो संख्या है जिनका लाश्ट का यानी अंतिम अंक ऐसको भाग वाह कुछ नहीं करना सिर्व देखना है बस प्यार से देखना लेकिन चलो देखो मगर प्यार से करakah से मतलब में को समझो वो संख्या हैं, जिसका अंतिमंक यानि कि लाश्ट डिजिट क्या हो? 0.2.4.6.8 इन में से अगर कोई भी अंक है, कोई भी एक, इसका लास्ट का, एक ही पकड़ना है तो वो सम शंख्या है, अन्य थाप भी सम संख्या है आप सभी कमेंट करके बताओ, यह सम है अभी सम, बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं नीचे मैं देख पा रहा हूं, लेकिन माफी चाहता हूं, वह सिर्फ पढ़ाई सकता हूं, एके जी बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा, सौरप पांडे, रभी संकर, प्रियांसु, प्रिय रिए है अब हाला से मिलजा आएगा, करो शरी लेंतग, ने जो करोग लखना कि यह जर्फ कर आउ व हो शिस लोग तभी कुछोने वाला हले कर एंसे कुछोने वाला है नहीं, यह समझ गहे अ अच्छा अभी हम एक सताइज बाद में देंगे अगला भी समझ लो विसम संख्या क्या है वो संख्याएं जिसका अंति मंक लाइस्ट का डिजिट 13579 हो वह विसम संख्याएं कहलाती हैं बस आपको चुपचाप इनको देख लेना है चुपपे से बागे कुछ नहीं करना छे जो भाग करोगे तो तो क्या तरहना फिर आगे बढ़ें चलो देखो आगे समझो यह ठीक है सम बिज्चमाहसंख्य गया अन्धी बाई यह संशंख्या क्यों है उपर वाला मैंने कहा था संशंशंख्या है na क्योंकि इसका यह पदो यह दॹप यह तहीं है यह क्या है यहाँ संशंख्याइय동ै सलगल देक्टिश निकल रहे हैas यह बताओ चलो question number मालों मैंने बी लिखा है तो भाई साहब यह सम है अब भी सम जल्दी बोलो बी नंबर का अगर सम है तो ई लिख के comment करना इसाहब चलो चलो 24 यार कोई comment करेगा सम है कि भी सम है सम है कि भी सम है कोशिज करो चलो यह था बहुत ही आसान इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और और इबेन नमबर ठीक है समझ रहो बात है हमारी कि नहीं समझ रहो आप लोग तो और इबेन नमबर इसमें समझ लो लेकिन हमें लग रहा है कि यह कलास बढ़ी हो जाएगी क्या चलो आप लोग जल्दी टाइटल दालो फटाफट अब ये दोनों आप लोग समझ गए आड और इवेंट समझ गए अब प्राइम एंड कंपोजित नंबर टाइटल लिखो फट से साथियों अगला देखो आप क्या पढ़ोगे कंपोजित नंबर और प्राइम नंबर मिन्स भाजय और अभाजय संख्याएं वें संख्याएं जो कम से कम दो मतलब दो या दो से अधिक संख्याओं से पूरी तरह से विभाजय हो वो भाजय संख्याएं कालाती है लेकिन इसमें एक को सामिल नहीं किया जाएगा मतलब क्यूंकि एक से सारी संख्याएं विभाजय होती है ठीक है दो या दो से अधिक संख्याओं से पूरी तरह से निकलती हैं वो आप यहां पर देख पा रहे हैं विनीता साबंद का यह मैसेच अपरेल को आया हुआ है यहां पर देख सकते हैं पढ़ सकते हैं कि पहले मुझे मैस में कुछ नहीं आता था आप पहले से बहुत जादा आता है और आपके यूटूब पीबियार स्टेडी एप से बहुत कुछ सीखा है थैंक्यू सो मच मतलब आप यह समझ रहे हो इस तरह से बहुत सारे फोन कॉल आते हैं बच्चे अपना दर्द सुनाते हैं प्राइबेसी पॉलिसी की वज़ा से मैं की रिकॉर्डिंग आपको नहीं सुना सकता हूं लेकिन हां उसमें मैनेज करके आ जो आपको हम सुना सकते हैं यहां से आप समझ सकते हैं कि बहुत सारे बच्चे जिस तरह से आप यहां पे देख पा रहे हैं कमेंट आता मैसे जाता है ऐसे लगता है कि बहुत से ऐसे कंडिडेट है जिनको गडित में समस्या है तो आज हम लोग सीखेंगे बिलकुल सुरू मिनट देख लेंगे तो गारंटी है कि आप माइथमेटिक्स का काफी कुछ सीख जाएंगे चलिए जो इतना पढ़ना है भाई उतना अच्छे से सीख लेना है ऐसा नहीं है कि एकी दिन में डेहर सारा पढ़ लो यह तो वैसे हुआ जैसे खाने को भाई इतना सारा खालो हजम में कोना हो तो फिर जितना खाओ उतना हजम कर लो आज पढ़ेंगे कंपोजिट नंबर भाजय नम और अबाजय संक्या यह भाजय संक्या क्या होती है साथियों यहां पर थोड़ा आप लोग ध्यान देना जैसे यह नंबर मैंने लिखा 12 इसकी अगर मैं फैक्टर की बात क करोगे तो पूरा पूरा कट जाएगा दो से करोगे तब भी कट जाएगा तीन से करोगे तब भी कट जाएगा इस तरह से पूरा पूरा कट जाएगा इधर अगर हम बात करें भाई साथ की तो इधर एक और साथ होगा इसके अलामा और कोई ऐसी गिंती नहीं है जिससे बताओ अगर मैंने एक नंबर लिख लिया बारा तो यह तो आप समझी गए अगर मैंने 16 लिखा तो इसके भी तो फाइब तरा ऐसे हो सकते हैं एक दो तीन नहीं होगा इसमें चार पांच छे नहीं होगा साथ आठ दस ग्यारा बारा सोला तो आप यहां से पूरा बात क्लियर कर चुके हैं देखो कोई भी चीज का अंतर समझने में ज्यादा आसानी से समझने आता है वो संख्या जिसके दो सिर्फ दो मतलब वन को मिला करके गुडन खंड हो उससे अधिक एक भी ना हो वो भाजि संख्या होती है यह फिर ऐसे समझझ लो देशी भासा में कि वो संख्या सिर्फ एक से कटे और खुद से कटे बाकी और किसी से ना कटे वो क्या होती है अब भाजे संख्या होती है सुरी अभी मैंने इसको सायद भाजे बोला था वो क्या होती है अब भाजे संख्या होती है आप यहाँ पर देख पारे लिखा भी है कुल मिला क्या ऐसे समझ लो यह क्या है मतलब भी है जैसे आपने देखा होगा, आपके आस-पड़ोज कुछ लोग रहते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ अपने काम से किसी से मतलब रखते हैं, बाकि किसी से मतलब नहीं रखते हैं, मतलब अपने और अपने उसके, समझ गए ना, इसमें देखो, वो संख्या जो एक से भी कटे, खु जैसे मैंने दो लिखा ना दो हां एक चीज यहां पर बड़ा important है यह दो जो है ना इसके बारे में बार में तुलना करेंगे इसकी बहुत लंबी कहानी है यहां पर जैसे मैंने 4 लिखा ना तो 4 एक से 2 से और 4 यह सिर्फ तीन ही गिंती से डिवाइड होगा इसकी तरह जैसे यह 5 से और यह 6 गिंती से डिवाइड हो रहा था वैसे नहीं होगा यह सिर्फ तीन ही गिंती से involved होगा लेकिन ये भी क्या है भाजज संख्य है लेकिन यह 1 कोटने का मतलब यह है कि जैसे 13 में अगर हम 1 का भाग करें तो यह देखो पूरा पूरा भाग गया 0 से स्फल आ गया 13 को अगर हम 13 से ही भाग कर दें यहां पर समझने की कोशिस करिए जनाब जीरो आ गया ना लेकिन अगर हम कहें कि 13 को दो से भाग कर दें तीन से कर दें पांच से कर दें साथ से कर दें तो किसी से भी नहीं कटने वाला वुचा जितनी बार कर लो भाग समझ गये ना आप लोग मुझे कमेंट करके जल्दी से बताओ कि आप भाज्य अभाज्य कुछ समझे की नहीं अभी रुकना कहीं जाना नहीं नहीं समझे तो अभी रुकना बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर मुझे समझ में थोड़ा काम आता है तो बिल्कुल टेंसन मतले ना आपके समझ में बहुत स्पीड में आएगा बुलेट ट्रेन की जादा ही स्पीड से आएगा समझ रहे हो ना बुलेट ट्रेन बले नाए लेकिन माय थापको आ जाएगी देखो समझो यह चीज़ें आप समझ गए वह संख्या जो एक से कटे खुद से कटे बाकिया और किसी संख्या से ना कटे वह अभाज्य होती है प्राइम नंबर होती है प्राइम का मतलब ही कुछ बिसेस होता है जैसे आपने देखा होगा एमेजं़ फिलिपकार्ट हो गאरा पे या फिर बहुत सारी वेपसाइट होती जिसमें आपको प्रीमियम सर्बिस मिलती है यह प्राइम सर्बिस मिलती है इसका मतलब यह होता है जो आओरं से अलग हो हम फटल पुछ अलग हो तो आप लोग भी क्या क्रो हो अपनी जिंदग ना तो भाज्य है ना भाज्य है आप इसमें से मुझे छाट करके बताओ इसके अंदर लिख रहा हूं खाना में यह कौन-कौन अभाज्य संख्याएं हैं और कौन-कौन भाज्य संख्याएं जल्दी से फटा-फट कमेंट करके बताओ चलो है चलो चलो इसमें से कौन-कौन संख्यायाःज है और कौन-कौन भाज्य रहा ओali है चलो भाई कि सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे ठीक है इसमें से आपको छाटना है कौन कंपोजित है कौन प्राइम म Запर इतने में आप लोग समझ जाओगे ना में किसी को कोई हरानी प्रसानी अपत्ती नहीं इसके बाद अभी हम लोग क्या पढ़ेंगे आज पाता है आपको यह को पूरी काहानी खतम है इसके बाद हम पढ़ेंगे आज करे फ्रेक्रशन का कुछ पार्ट बच रहा था जीसे बोलते हैं क्या और हे सुनो पहले एक बात और अभी तक जिन भी छात्रों ने कलास को लाइक ने किया बाबु कर दो यार जिससे आपको अगली कलास भी मिल सके हमें थोड़ा एनरजी मिल सके और हम और पढ़ा सके अच्छे से ठीक है बहुत बड़ा मोटीबेसन मिलता अगर आप लोग कलास क कीया थे आपके कस्ति के उपर भीलागो होता है क्योंकि है तो हम असी दर्त पर समझो अभी नर करेंके बड़ी वा छोटी भिन ठीक है क्या पढ़ेंगे बड़ी वा छोटी भिन ध्यान से समझना लार्जेस्ट या इसमालेश्ट फ्रेक्शन अभी आगे समझते चलो पूरी कहानी समझते चलो भई अभी बहुत कुछ होने वाला है यहां पर जैसे मैंने दो भीन दिया एक बटा पांच और यहां पर लिखा एक बटा साथ इसमें कौन बड़ा है कौन छोटा देखें दोस्तों फ्रैक्शन के बारे में हमने पार्ट 6 या 7 में Hollywood Apple लिद्एसे आप अगर देखे होंगे तो समझ गये होंगे फ्रैक्शन क्या किई है किसे कहते हैं वह Państwo अच्छे से तमझ और यहां क्या है साथ चॉकलेट है उसके हिस्सेदार यहां भी पांच में हैं तो यहां पे आपे शouse sapos Link में भी animals छाने कि एक इन का हर बराबर हो और अलग अलग हो तब आप इस तरह से आसानी पस صachen में आपको सिर्फ नियां कर्ता करें यहां पर 14 को स्थ और यहां पर यह नाइन्टीन उर्ठास यह यहां पर भी आपनुमा लगा सकते हो भैया यहाँ पर 14 कै भीता है मालो biscuit है और यहां पर 1200 ले कितने हैं इस приготов बिसके उएitelर जाती हैं जादा यहां पे सामाने खाने वाले उतना ही है दोनों में तो यह बड़ा होगा समझ गए ना अच्छा एक तरीका और भी एक चीज और भी सुन लो इधर साइड में समझने के लिए काम आएगा जैसे मान लीजिए कि 9 बटा 11 और यहां पर मैंने आपको कहा कि बच्चा एक काम करो 9 बटा 5 इन दोनों में बताओ कौन बड़ा है अब इसमें भी बताना आसान है जब चाहे उपर की गिंती दोनों बराबर हो या नीचे की दोनों बराबर हो ऐसा अगर कहीं सनी होगा है तो समझना आसान है कैसे यहां पर देखो चॉकलेट कितना है 9 है खाने वाले 11 है यहां भी चॉकलेट कितना है 9 ही है खाने वाले 5 ही है अब बताओ कि इसमें ज़्यादा ज़्यादा मिलेगा या तो खाने वालों की संख्या बराबर हो या चोकलेट की संख्या बराबर हो अगर हम इस राज़ते से समझें इस तरीके से तब समझ रहे हो तब समझना आसान है यहाँ पर चोकलेट 9 है खाने वाले 11 है यहाँ भी 9 ही है खाने वाले 5 है यानि खाने मालों की संक्या ज़ादा कम हो रही न, भई ज़ादा लोग आ जाएंगे थोड़ा-धोड़ा मिलेगा, कम रहेंगे तो ज़ादा मिलेगा, यानि आपका ये का है? ये बड़ा है, लेकिन ये मुसीबत तो तब आती है भिन्न में चोटा बड़ा समझने में, जब ह हमें यह ना पता हो कि बिन बराबर है या नहीं है जैसे अब थोड़ा सा यहां पर ट्रेलर आप देखते जाओ और हाँ एक बात और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो तुरंद कर ले भाई और इस वीडियो को लाइक करें बाबू ठीक है आपकी जि समझे अगर एक बटा पांच और यहां पर साथ बटा तीन दिया है अब इसमें हमें कुछ नहीं पता है ना तो उपर उपर का बराबर है ना नीचे नीचे का यहां पर आती है मुसीबत यहां पर हमें समझ में नहीं आता है तो यहां हम एक तरीका करते हैं वो क्या है हम नी यह आया है उसी LCM में पहली वाली बिन्द के हर से भाग करोगे जब आप 5-15 में भाग करोगे यह आप सभी को करना आता भी है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है तो आपको मिलेगा कितना इस तीन का गुड़ा उपर वाली गिंती में करोगे यानि तीन एक कम तीन वही तरीका दूसरे में भी करोगे जो इसके लिए भी हो जाएगा तीन से भाग करोगे अल्सिये तो बाइया ओ बाबु हो तीन से पंदरा में भाग करोगे तो पाँच अएगा और पांच का साथ में गुड़ा करो तो था इतिस आएगा यहां से अब देखो इन से हमारा परिचे हो रहा है Bilk desarroll यहां पर हम कुछ समोझ पा रहे हैं वह क्या है नीचे के दोनों medium के दोनों में बराबर है उपर के अलग-अलग है अब यहां से आप अनुमान लगा सकते हो क्यों छोटा है और कौन बड़ा है है न जल्दी comment करके बताओ 7 बटा 3 बड़ा है या 1 बटा 5 देखें जो भी चातर बहुत सारा comment करें मैं देख पा रहा हूँ धेर सारा comment आरा है अंजना सिंग आपका भी comment आ रहा है बिनै सिंग ठाकूर बिल्कुल comment आरा बाबू पंकत सर्मा लेकिन मैं सबका नाम नहीं बोल पाता है क्योंकि मैं पढ़ाऊंगा नहीं तो नाम बोलूँगा दसी मिनट 15 मिनट पढ़ाना है तो फिर क्या करूँ पढ़ाऊं या नाम बोलूँ इसलिए आप लोग पढ़ाई कर लो चुप-चाप अगर कोई भी डाउट है आ चलिए देखे 15 चॉकलेट है खाने माले कितना है अरे सॉरी 35 चॉकलेट है खाने माले कितना है 15 इसमें तीनी चॉकलेट में 15 है भाई इसमें तो एक दम्रत्ती रत्ती मिलेगा जैसे उंट के मुह में जीरा क्योंकि है तो तीन खाने वाले 15 है इसमें 35 है 15 है इसमें 2-2 से ज यहां पर लिखा और यहां पर लिखा एक बटा तीन चलो बाई गधों बताओ इसमें कौन बड़ा है जल्दी से हर कोई कमेंट करना कुछ होने माला है नहीं अरे गलत ही तुम कमेंट करोंगे यार लेकिन करोंगे ना को न न तीन के LCM लेंगे LCM निकालना मैं पिछली कलास में बता दिया हूं नहीं जानते हो तो कमेंट करके बताना ठीक है दो और तीन का LCM 6 हो गया जो अभाजे संख्या होती है उनका गुड़ा करके ही LCM हो जाता जैसे 2,3,6 लेकिन यह हर जगा लागू नहीं होता ऐसा हर जगा निकालना LCM 6 हो गया जब LCM में 2 से भाग करेंगे यानि पहली वाली बिंद के हर से तो 3 आएगा और उस 3 का गुड़ा उपर वाले अंश में करोगे यानि 3 में करोगे तो 9 हो जाएगा कितना हो जाएगा नो ठीक है अब यह LCM दोनों के लिए आया था जो आया था तो इसके निचे भी रहएगा इसके निचे भी रहえगा अब उसके लूसी तो इस तरह से अगर आप यहां पर ध्यान दो तो आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ रहे निकल के आ रही बाहर भाई साहब चॉकलेट का इडह Talk में पूरे वीडियो में बताया हूं कि तुम लोग चॉकलेट ही जानते हो इसका तेवार भी आता है न ने तक समझ हो नौ क्यों के आख चॉकलेट में खाने वाले खे हैं इसमें दो ही चॉकलेट में छे लोग है तो कौन बड़ा है बैस सिंपल सी बात है जादा जादा किसमें मिलेगा इसमें मिलेगा यह यह बड़ा है तो इसी तरह से यह आया किसमें इसका बाप तो यह है ना इसी से तो निकला ना यह तो यह बड़ा है बात समझ में आई ना, अब इस तरह से आप छोटी और बड़ी बिन्नों में अंतर कर लेंगे, बोलो कर लोगे कि नहीं, सभी छातर जल्दी से हाँ बोले, फटा फट हाँ बोले, कर लोगे ना, अगर कर लोगे, तो चलो, फिर देखो कुछ और भी, देखो एक बात अपने द का है, पता है, उसके लिए मेहनत करोगे, बाकी कुछ नहीं करना है, मेहनत करना है, देखो, इसमें आप लोग मुझे बताओ, फटा फटा सभी बताओ, इन दोनों में कौन बढ़ा है बाबु, चलो, इन दोनों में कौन बढ़ा है, इन दोनों में कौन बढ़ा है, इन दोन बहुत कुछ जानते हो सब कुछ ना बताओ यहां पर चलो जल्दी से आप सभी मुझे बताओगे फटा-फट इनमें कौन बड़े हैं कौन छोटे हैं देखो सब में मैंने एक एक जोड़ी दिया है पेर दिया किला नहीं दिया किसी को इन सबको आपको करना और बताना है ठीक है नो का क्या आरोही करम था जिसें इंगलिस में बोलते हैं increasing or decreasing order क्या बोलते हैं increasing r मतलब increasing ही पढ़ेंगे सबसे पहले हम आरोही करम थीक है increasing order तो क्या करना है आप लोगों को क्लास को पुरा इंड तक दिखना धियान से देखी इधर साइड में समझने की कोशिस करिए देखिए बच्चों जैसे मैंने कोई भी फ्रेक्शन लिखा मानलो की 1 अपान 2 और 5 अपान 7 और 1 अपान 4 इनको अगर हम आरो ही करम में लिखें इंक्रीजिंग आडर में तो कैसे लिखेंगे आपको ये चीज समझना है देहान से देखो बहुत तयार से देखो समझो अगर मैं एक छोटा सा इधर साइड में सवाल आपको देता हूँ कि भईया 5, 1 और 2 इसको आप अगर आरो ही करम में लिखो तो मुझे लगता है कि इसको आप बड़े प्यार से हर कोई खर लेगा यह बहुत छोटा सा बच्चों आला है लेकिन इसको बच्चे ही नहीं पढ़ते हैं बच्चों के मामी पापा भी सीखते हैं है ना क्योंकि सीखने की कोई उमर नहीं होती कोई कभी भी सीख सकता है अब देखो इनको अगर आरो ही करम में लिखेंगे यहां पर तो इसमें सबसे छोटा जो है उसको लिखेंगे पहले वन उसके बाद जो उससे बढ़ा है यानि टू और फिर जो सबसे बढ़ा यानि फाइप यह आपका हो गया इसका क्या आरो ही करम लेकिन अगर हम आपसे फ्रेक्शन में पूछें इसमें भिन में तो इसमें आप कैसे करोगे जराई एक मिनिट के लिए इधर साइड में सोचो अरबिंद जी भाईया सुजाता का नाम ले करके तुम कमेंट तो कर रहे हो लेकिन तुम कलास नहीं देख रहे हो बला कर चलो इसमें सबसे छोटा कौन है कि देखो इसको जानने के लिए सबसे पहले हमें भिन का हर यानि की जो डेनोमिनेटर है उसका लेना होगा तो भई अगर इसका लसीम तुम लोगें तो क्या हो जाएगा दो चार और साथ का आप देखो हमें लगता 28 आएगा कितना आएगा 28 आएगा ना निकाल के देख लो ऐसे करके यह 2, 4 और 7 दो से एक बार काटोगे 2 आजाएगा फाइनल में 28 आएगा तो जो एलसीम आता है ना उसी की सहायता से ले करके हम इसे साल्व करते हैं और फिर सबको क्या करते हैं पिर सबको बराबर कर देते हैं देखिए अब समझ अच्छे से समझिए बिल्कुल हडवड़ी नहीं करना धीरे धीरे समझना इस्टप बाई इस्टप आपको मैथ नहीं आती तो कोई बहुत बड़ी ये बीमारी नहीं है बहुत ही सिंपल हैं हमने जो LCM लिया था उसको नीचे लिख देंगे 28 आया था अब जो LCM आता है ना उसमें पहली बाली भिन्न से फिर दूसरी फिर तीसरी बारी बारी सभी के हर से भाग करते हैं तो भाई या पहली भिन्न का जो हर है बाबू क्या है वो दो है तो 2 से 28 में में आप जब भाग करोगे तो आपको पता है यह ऐसे होता है और यह दो चौकार्ड फाइनल में आपको जो मिलता है जिसे बोलते हैं भाग फल वह 14 मिलता है 14 तो 14 का क्या करेंगे इसमें 1 में मल्टीपल कर देंगे तो यह हो जायागा आपका 14 अब देखो इस तरह से आपक करके चोटा बड़ा समझ जाओगे संजय आदव समझ में आ रहा है ना सबको समझ में आ रहा है ना चलो देखो इसी तरह से आप दूसरे वाले का भी करोगे LCM तो इसके लिए भी वही होगा, क्या इसके लिए अलग नहीं होगा, क्योंकि सबका LCM निकला है, सबका वो common है अब इसमें फिर से क्या करोगे भाई, दो से मैंने भाग किया था, 28 में तो 14 आया था, जब 7 से भाग करेंगे अठाइस में, तो 4 आएगा, 4 का 5 में गुड़ा करेंगे तो यह 20 हो जाएगा यह तो तुम सब को पता है यह तो सब को पता है न यह कितना हो जाएगा 20 थोड़ा कम दिख रहा है लो इसी तरह से LCM तो इसका भी हुआ था इसके लिए तीसरे वाले के लिए चार से भाग करोगे 28 में 7 आएगा और उस 7 का गुड़ा बच्चा आब तो सभी के हर बराबर हो गए अब आप बता सकते हो कि इन में कौन बड़ा है सबसे ज़्यादा और कौन सबसे ज़्यादा चोटा है देखिए अब हम अराम से कंपेर कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है पिछली ही कलास में बताया ना भाई 14 चौक लेट में 28 को खाना है साथ में भी क्या करना है 28 में ही खाना है तो होगा क्या आखिर समझों कि इदर साइड में समझों क्या होगा कि जितना ज्यादा सामान रहेगा कोई भी उतने ज्यादा ज्यादा तो हिस्सा में मिलेगा ना उतना ही ज्यादा ज्यादा तो मिलेगा ना तो सबसे बड़ा भिन यह है सबसे छोटा यह है तो हम लिखेंगे आरोही क्रम इनका यानि की increasing order इंगलिस में बोलेंगे increasing order तो increasing order में सबसे छोटा 7 upon 28 उससे बड़ा 14 upon 28 और उससे बड़ा 20 upon 28 यह किससे आये थे यह आप सबको पता है आप जब final answer लिखोगे बराबर करके तो क्या हो जाएगा भाई 7 बटा 28 किसका मान आया था एक बटा 4 का 14 बटा 28 एक बटा 2 का और फिर 5 बटा 7 का आया था 20 बटा 28 यानि हम कह सकते हैं इसमें जो सबसे छोटी भिन है वो एक बटा 4 है उससे बड़ी एक बटा 2 है और सबसे बड़ी 5 बटा 7 है क्यों के यह यह की नहीं साथ से भाग कर लो ग्रासता उंचास लगब धक सत्रपईसा कि लगब जाएगा ना थिक समझ रहो कि नहीं सबी सभी को समझ में आ रहे है ना रभी संकर जी आ रहा समझ में सब को समझ में आ एना राज पटेल अम्बूज कमल दीप सब को आया ना भाईया चलो तो यह चीज आप समझ गए इसमें किसी को कोई परसानी है रानी तो बता दो साथ से भाग किया था चार आया था चार कापाँच में गुड़ा किया अब इस आया अच्छा एक चीज हम आउर आपको अब डेसिमल बढ़ाएंगे जीरो उतारेंगे और यह आठ आएगा फिर गटाओंगे दो आएगा फिर जीरो उतारोंगे पांच आएगा मतलब की कि नीचे तो नहीं दिख रहा है लेकिन मैं इधर साइड में आपको क्लियर करवा दे रहा हूं कि 0.25 आया कि इसका आया । इसको मानायवाण पांच और फॉर का ध्यान से अगर देखोगे और समझो गे भी तो सब क्लियर होगा इसी तरह से आप दो से भाघ करो एक में किसके भाध करो चलो 2 से तो पहिया जब 2 शेटक लोग your क्यांति कितनी है बताव है जरा सोच के बताव मुझे कितना आएगा जरा सोचके बताव कितना आएगा अंसर तो आपको बहुत पहले आ चुका था, लेकिन आपको मैत पढ़ाते नहीं, बलकि सिכाते हैं, आपको पूरा निचोड उसका दे देते हैं, जैसे नीबू से रसगार के आपको रस-रस देते हैं, बस, नीबू नहीं पूरा, नहीं, देखो इधर, समझो, तो जब दो से बाग करोगे जीरो टाइम जाएगा यह जीरो आएगा वन उतारोगे डेसिमल बढ़ाओगे फिर जीरो ले जाओगे तो यह आपका कितना हो गया भाई साहब यह हो गया 0.5 मतलब वो समझते जाओ यह 25 पईसा है यह 50 पईसा है सबको समझ में आ रहा है ना इसी तरह से बच्चा जब पांच में साथ से भाग करोगे भाईया तब देखो क्या आएगा चलो वो भी देख लेते हैं हम आपको यह सीखाना चाहते हैं कि यह भिन्ने कौन छोटी हैं कौन बड़ी हैं कैसे सबसे छोटा वन अपान फोर कैसे हुआ वन अपान टू उससे बड़ा कैसे हुआ और यह फाई पान सेबन यह सबसे बड़ा कैसे हुआ अगर आप मैद सीखना चाहते हैं तो कला और अगर नहीं पड़ना तो कोई बात नहीं तुम बहुत चैनल देख लो जिन्दगी भर खोजते रहो कहीं से नहीं आने वाला है और अगर पड़ना चाहते हो तो कहीं एक जगह टीक हो एक जगह देखो 10 मिंट 20 मिनट अदा गंटा पढ़ो किसी चैनल पर तब कुछ सीख प पढ़ो कहीं भी पढ़ो लेकिर रोज वहीं पढ़ो और पूरा टाइम दो अब इसमें 0 बार जाएगा तो 0 आएगा घटाओगे 5 आएगा उपर 10 बढ़ाओगे 0 उतारोगे 749 फिर घटाओगे 1 आएगा 0 उतारोगे 7 एकम 7 इसके आगे हम ले ही नहीं जाएंगे दो अंक तक अगर ले जाएंगे तो भाई सहब इसका आज़ाज 0 दसंबलो 7 एक अब मुझे यह बताओ तुम सभी कि 50 पंशा बड़ा है कि 25 देखो सब फाइनल हो गया सब फाइनल हो गया इसका मान आया एक बटा चार का मान आया 25 पंशा कितना आया 25 पंशा एक बटा दो का मान आया 50 पैसा अगर हम पैसा में बात करें क्योंकि पैसा में हर कोई समझता है और पांच बटा साथ का मान आया बच्चा 71 पैसा अब तो तुम सब लोग समझ गए होगे ना कौन छोटा है कौन बड़ा है बोलो समझ गए कि नहीं यह 25 पैसा है यह 50 पैसा है यह 70 पैसा जादा है मतलब 75 तो इस तरह से क्या था बड़ा था और चोटा था रेखा जी कमेंट आरा आपका रानी सैनी रजवन्ती देभी अभी सेख जी गेमिंग मनोज यादो सब का कमेंट आ रहे हैं ध्यान से कलास देखो कमेंट के पीछे ना पड़ो अच् और नहीं कलास को सेर करो तो कलास हम बहुत बड़ी चलाने वाले हैं नहीं ठीक है चलो एक और लिखो एक और लिखो फटफट जल्दी लिखो 5 पापान 3 देखिए इस कलास का उद्देश से है कि आपको हम फ्रेक्शन का इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग आडर दोनों बत अब बता इसमें सबसे बड़ा कौन है कोई बताये इनिवन इसमें सबसे बड़ा कौन है जल्दी बताइए रामा देवी दो दिन से कलाफ नहीं मिलती है रामा देबी जी कलास तो रोज होती है लेकिन हाँ दो दिन से तो कलास होती ही नहीं थी आप सब यह नहीं जानते हो सटर्डे संडे को कलास नहीं होती है सटर्डे को टेस्ट होता है संडे को हम आप लोगों से डिएरेक्टली बातचीत करते हैं क्योंकि हम कमेंट संडे को पढ़ते हैं सिर्फ और सिर्फ कमेंट तो सबता में इस समय तो फिलहाल तीन ही दिन हो रही है वह से तो पांच दिन होती थी लेकिन अपडेट हो रहा है तो इस समय तीन दिन चल रही बस Monday Tuesday Wednesday शिर्फ तीन दिन मैंने पूछा इसमें सबसे बड़ा कौन है पांच बटा तीन एक बटा साथ और तीन बटा पांच में इसका उत्तर कोई नहीं दिया बदल्ला तुम लोग चाहते क्या हो ऐसे पढ़ोगे मैं कम से कम कोशिप करनी पढ़ती आए और ये आए ये आई ये आ कि हाँ क्या होगा प्लूंइ सबसे पहले हम इनका एलसीम ले इनके हरों का लिए तीन साथ और पांच का तो कितने हो जाएंगे बताओ कोई बताएं इसको मैं कई बार आपको पढ़ा चुका हूं तो बैया तीन साथ और पांच का जो एलसीयम है वो हो जाएगा 105 मतलब 105 हो जाएगा ठीक है चलो अब जो लसीयम आया उसमें क्या करोगे इस्टेफ बाई स्टेफ हम सिखाएंगे फाली भिन के हर से भाग करोगे तो आप 3 से भाग करोगे 105 में तो भाग करना हर कोई जानता है सिर्फ एक ही करके मैं बताऊंगा यह तीन तरिक का नौ घटा लो वन आया उपर से 5 उतार लो 3 पचे 15 त इतना आया 35 तो जो 35 आया बच्या उसका गुड़ा करोगे उपर वाले गिंति से मतलब की अंस से तो पांच का गुड़ा करोगे 35 में अब ये तो तुम करना जानते हो 25 15 15, 17, 175 ठीक है उसी तरह से दूसरी वाली भिन्न के लिए भी करोगे और उसी तरह से तीसरी वाली भिन्न के लिए भी करोगे जब सबका आज आएगा तो आप ये डिसाइड कर पाओगे कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है समझ में आया न सबको जल्दी से बोलो यस जितने भी हमारे नए साथी जुड़े है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले बिल्कुल सब्सक्राइब करना न भूले और दोस्तों में सेयर करें जिससे आपको अगली कलास भी मिल सके अगर आप सेयर नहीं करते हो तो हो सकता जैसे इसका मान यह आ गया वैसे इसका मान यहाएगा इसका मान यहाएगा अब साथ से हम भाग करेंगे बच्चा 105 में मतलब LCM में जैसे हमने इस में किया था 3 से तो पंदरा आएगा 15 का एक में गुड़ा करेंगे तो 15 हो जायगा ठीक है उसी तरह से बच्चा हम क्या करेंगे पांच से भाग करेंगे एक सो पांच में जैसे अभी मैंने किया था तीन से अभी अभी किया था ना पहली बिनने के लिए सबने देखा है तो जब हम पांच से करेंगे तो एकाईस आएगा 21 का 3 में गुड़ा करेंगे 3 एकम 3, 3 दून अच्छा ये लो सारी इनकी जो रियल फिगर है वो आपके सामने आ गई है आ गई ना आ गई ना बच्चा सबको आ गई ना सामने कौन बड़ा है कौन छोटा है सब क्लियर हो गया मुखोटा सामने से हट गया इमानदार और बैमान का चेहरा आ गया सामने ये सबसे बड़ी गिंती है देखो ये समझ लो जब दी गई भिन्न के हर बराबर है सभी के डेनोमिनेटर इक्वल है नीचे के नंबर सब में इक्वल है तब जिस भिन्न का आंसर सबसे बड़ा होगा वो सबसे बड़ी होगी क्या होगा? वो सबसे बड़ा होगा तो लिख लो फाइनल में अंसर आता है आरोही करम बराबर फाइनल वाला अंसर लिखोगे फाल्तु का दो लाइन नहीं लिखोगे 175 बटा ये 105 सबसे बड़ा है लेकिन तो इसके पापा कौन से बताओ ये इसके पापा ये हैं इसका बचवा आई अभी चोटा है तो ये 53 2000 क्या है सबसे बढ़ा है न तो सबसे मुझा ओढ़ा तो बच्चा तुम सब से पीछे रहो बस हो गया बात समझ में आया ना यह था आपका increasing order या फिर इंगलिस में ascending order भी कहा जाता है या फिर इसे हम लोग देशी भासा में आरोही करम कहते हैं यहां आरोही किसी लड़की का नाम मैं नहीं बोल रहा हूं यह mathematics का एक topic है आरोही करम increasing order या ascending order सबको समझ में आया तो बता दो हां आ गया चलो फटा फटा अगला question लिख लो जल्दी जल्दी से चंदन कुमार चौधरी आ रहा बच्चा सत्यम कुमार आ रहा है कि नहीं आ रहा है सब को आ रहा है ना चापलो जल्दी से is screen chart ले लो मैं इसको मिटाता हूं चलो जल्दी करो जल्दी करो आप लोग इस को दिखाने के लिए पढ़ रहे हो या वैसे यूटिवी पे आये तक मज़ेदार देखने और यस वीडियो में आ गए तो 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 मैं निकल लो समझने रहे हो फोपर जिन्दगी में कुछ से करोना है कि मुझें नहीं आता उनकेस कोई चाह नहीं है काम कालोगे साब कुछ होगा कुछ विल सेक्वाइन घग मैंति कुन बहुत बड़ी उखाथ था狗्या समझ रहा ये होमवर्क लिखो भाई कैलास बगेल लिख लो बच्चा ये कुईस्टन लिखो तुम फटा फट लिखो अब इसमें नंबर मत देखना क्या लिखा हूं मैंने इनका आरोही करम करोगे तुम सभी लोग करोगे सभी लोग करोगे चलो जल्दी लिखो कुछ भी नंबर में डाल दे रहा हूं कुश्टन का इसके लिए नहीं घवराना ठीक है लिखो जल्दी फटफट लिखो ये कलास होती है रात के नो बज़े से लाइव होती है रात के नो बज़े से लाइव या वीडियो कुछ न कुछ मिलता रहता है तो नीचे का थोड़ा सा कट रहा है वो मैं दिखा दूँगा इसके बाद फिर आप नोट कर लो और जितने भी नए साथी हमारे आये हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ठीक है समझ रहे हो ना बच्चा जितने भी हमारे नए साथी आये हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और सेशन को लाइक करें और पढ़ते रहें यह 5 बटा 8 मैंने लिखा था इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूं नीचे छूप रहा है यह लो 5 बटा 8 ठीक है 5 अपान 8 था यह वन अपान 3 यह वन अपान 4 है सब को समझ में आ गया ना सब को समझ में आ गया बच्चा तो भाईया सभी साथी सेशन को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आज का कलास यहीं पर बंद करते हैं क्योंकि बहुत वड़ी कलास कोई पढ़ता नहीं है अगर आप चाहते हो कि इस कलास को 3 गंटे 5 गंटे 8 गंटे पढ़ना त सब कंपलीट तो आज ही डाउनलोड करें पीवीर इस्टडी एप और जाके पढ़ें बिल्कुल दिल लगा के क्योंकि इससे ज्यादा कोई पढ़ता नहीं है समझ गए ना यह पहला हमारा जो टर्म्स है पद है यह है 0.07 दूसरा 0.1 तीसरा 0.01 इनको हमें एड करना है हम सि दूसरा फिर तीसरा इसमें एक चीज का ध्यान रखना है प्यारे साथियों कि आपको डेसिमल के जश्ट नीचे डेसिमल लगाना है सीधा सीधा जैसे मैंने उपर लिखा है नीचे देखो यह तरीका गलत है अगर ऐसा कोई करता है तो यह गलत हो जाता जैसे 0.07 तो ठीक है अगर यह दो गिंती का था अगर इसे कोई ऐसे लिख दे और भाई साहब यह तीन गिंती के थे और इनको अगर ऐसे लिख दिया जाए दसमलो यह 0,1 तो यह तरीका गलत है यह जो रेड में मैंने साइड में लिख दिया यह गलत है यह पूरी तरह क्या है यह गलत है ठीक है सभी को समझ में आया फटा फट बताओ इनको जोड़ दो भाया इनके नीचे कुछ नहीं है वन है तो एट हो गया यह वन इस तरह से आपका 0.18 आएगा option number B सही का लाएगा तो उमीद करते हैं आप लोग समझ गए सभी बहुत ही ध्यान से समझिए जिनको गड़ित सीखना है क्लास को पूरा देखना हाँ अगर कोई कमी है तो आप बता दो जैसे हम बहुत ही छोटा पढ़ा रहे हैं या फिर बहुत हाइफ हाई पढ़ा रहे हैं या बहुत जल्दी बोल रहे हैं क्या कमी है वोई भी कमी होगी तो बता देना कलास चोड़के ना जाना गड़ित सिखाने की पूरी गारंटी होती अगर आपको नहीं आती लेकिन कलास को पूरा देखना है आपको यह नहीं की भाग जाओ नहीं पूरा देखना है बहुत ज तीसरा question दिया अभी दो question उस चैनल पर करवाया था नहीं तो उसको फिर से करवा देंगे टेंशन मतले ना आप चलो 2.13 और प्लस 0.0001 साथियों इसका correct answer क्या आप guess कर सकते हो बताओ हाँ या नहीं बोलो guess कर सकते हो कि नहीं हाँ कुलबिंदर का और बिल्कुल यह decimal आज सुरू से start हुआ है भाई topic अलग है यह सुरू से start हुआ है इसका पहला जो answer होगा वो इतना हो सकता है दूसरा option इसका होगा भाई साहब 0.2136 ठीक है एक option और होगा और एक option होगा non of these क्या इसमें कोई guess कर सकता है क्या कोई कर सकता है विजय अंकुस राज प्रियंका राज और कोई anyone कोई guess कर सकता है भाई सोहन सभी बता सकते हो कि नहीं चलो कोशिज कर लो एक बार फटा फटा कोशिज कर लो यार देखो आप एक बार कोशिज किया क्रोनी म एक बार कोशिज करो नहीं आता कोई बुरी बात नहीं है आपने कोशिज किया आप महान है अरे वह तो गदेयां जो कोशिज ही नहीं करते हैं चलो देखो इसका जहां तक मुझे लग रहा है हो सकता सी वाला आप संसाही हो जाए लेकिन कुछ कंफर्म नहीं है अभी देखि सबसे पहले पहला टाम हम यहां पर लिख लेंगे 0.003 अब हमें एक चीज ध्यान देना है दसमलों के जश्ट नीचे दसमलों लगाना है यहां पर दसमलों के राइट साइड देखो यहां पर 1 और 3 है मैंने 1 और 3 लिख दिया बैया हो बाबू हो रजा हो इधर साइड में देखो अगर आप डेसिमल के लेट साइड में तो 2 है इसको मैंने लिख दिया इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं अब मैंने दो पद यह और यह लिख लिए अभी तीसरा बचा है इंगलिस में साइड इसे टम्स बोलते हैं हिंदी में पद न यहां पी डेसिमल के नीचे डे लेना है प्रियंका राज समझ में आ रहा है भाई चिरोंजी लाल आपको भी आया ना बच्चा आया ना बाबु सबको समझ में आया ना चले अब देखो इनके उपर कुछ नहीं है अगर आप ध्यान दो यह बराबर कर लो सिंड़ी यह देखो एक सीधा में है यह सीधा में है इसके बीच में कुछ नहीं आ जीरो हो गया इस वन के ऊपर कुछ नहीं है यह चीज आपको बराबर करके रखना दसमलों के चोड़ना गटाना में यही गड़बर होता है यह चोटे बच्चे को नहीं पढ़ा रहे कक्छा दो आले को यह जो भी छाद्र टेट सीटेट जिनको मैत नहीं आती है जिन्नोंने कंपरटीन देने के लिए तो सोचा है लिकिन मैत की online रहे हैं किसी अ नहीं पार कि मुझे मैधink नहीं आती विल्कुल नहीं कूछ नहीं आता हां ये उनके लिए उमर हो चुकी एथ है 128-13-20 साल तो कहां जाको कोचिंग में बैठके किस से पूछेंगे बड़ी सरम लगती है कहीं वो जान गया वो जान गई तो गड़बड है तो कुछ कोई जानने न पाए और आप सीख भी जाओ उसका तरीका यही है कि यहीं पर आके पढ़ो चुप पे से चलो मुझे लगता है कोई आपसन नहीं सही क्या चलो ठीक है इसका देखो वन हो जाएगा यह कम चल रहा है इसमें देखो उपर कुछ नहीं यह तीन यह देखो तीन वन यानि टू पॉइंट वन थ्री थ्री वन एक चीज यहां पर ध्यान देना एक चीज यहां पर ध्यान देना इसे कभी भी 2.131 या फिर 1331 नहीं पढ़ेंगे, याद रखना, इसे हमेशा पढ़ेंगे 2.1331, ठीक है, या फिर एक चीज और यहां समझ लो, अगर हम यह ऐसे लिखे हैं न भाईया, तरीका समझ लो mathematics का, अगर यह ऐसे लिखा हैं न, तो इसे कभी भी 4.51 नहीं बोलोगे, अगर किसी को बताना है, बाकि लिखने की बाद तो अलग है, इसे हमेशा बोलेंगे 4.51, क्या बोलेंगे, 4.51, क्या बोलेंगे, 4.51, यह चीज आप याद रखना, दसमझ के बाद जो संख्या होती, वो कभी पूर्ल संख्या नहीं होती ह उसे एक-एक डिजिट गिना जाता है अगर किसी को आपको बताना है तो नहीं तो आप कहेंगे आप पड़े लिके नहीं हो एक दम नलाइक हो बेवकूब गदा है अगर इसे चार दसमल लोगे क्यावन बोलोगे हैं बाकी लोग असब भभासा में बोल देते हैं वो अलग बा सब्सक्राइब जरूर कर लो इस पर competition की कलासे होंगी सिर्फ 15-20 इस पर बेसिक पढ़ाएंगे तो यह एक जोड़ना अपे घटा ना क्योंकि लोग चेंज होना चाहते हैं थोड़ा थोड़ा देर पे चलो 0.321 इसमें से अगर हमें 0.21 सब्ट्रेक करना हो तो कितना आएगा कोई बताएगा मुझे क्या इसका पहला आपसन है भाई उसमें पीछे वाले कुष्चन में कोई बी आपसन सही नहीं था कोई भी आपसन सही नहीं था चलो कि कि इसका पहला आपसन हो जाएगा यह के तिक है उस कई दूसरा और इसका हो एनिवन कोई बताएगा अतुल कुमार आप ही बतादो भया चलो बहुत अच्छे बिरे गुड निशा कुमारी टाइम बेटा डो कलास का टाइम इसका है रात नो बजे डेली रात नो बजे से कलास होती है पीवियर स्टडी लाहबाद चैनल पर रेगुलर होती है लेकिन यूटूब या फेस्बुक पर कहीं भी डेमो देख रहें तो बाकि आप प्वियर स्टडी एप में जाके पूरा इकठा भी देख सकते हो वहां पर पूरा कोर्स है अच्छे से सिस्टम से यहां पर तुम्हें जो पढ़ा रहा हूं पढ़ा ही रहा हूं ऐसे ही उसमें भी जाएगा उसमें आपको इकठा मिल जाएगा बस चलिए शुरूती बहुत अच्छे बेरी गुड रुक्सार अंसारी जोती सिंग दीपा क्यादो प्रांजल प्रिया कुमारी प्रियंका राज साधना कुमारी बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड आप सभी जानते हो कु समझ रहे हो ना कोरोना तो लोग हरा दिये न गया देखते हो चलते हैं भीना मास्क लगाए हां कितना भी कर लो पूलिस देखेंगे तब लगाएंगे ने तो नहीं लगाएंगे और कोई भी बैक्सीन आ जाए तो गाउं में ऐसा बोलेंगे बहिया कि उसके खिलाब ऐसा बावाल मचा देंगे ना कि क्या कहें पोलियों की दवाई आई थे उसके भी मचाये थे देखो इधर समझो इसको क्या करना सब्ट्रेक करना 0.321 और यहां पर पॉइंट लगा दो और देखो यह टू है और वन याद रहे कि दसमलों के जस्ट नीचे दसमलों उसके बगल जो जैसे है वैसे ही लिख दोगे इधर साइड इसके नीचे कुछ नहीं 0 बढ़ा लो इ नहीं रहेगा इस पर इसको कौच दो ऐसे यह आपका आप्सन नमबर 20 है सबको समझ में आ रहा है ना बहुत से बच्चों का हम नाम नहीं बोल पारें क्योंकि हमें पढ़ाना है आप सोच रहों कि सबका नाम लें तो भाईया पढ़ानी पाएंगे ठीक है इसमें से कुछ को लग रहा होगा इनका नाम हम बोल रहे हैं उनका कमेंट भी उनको ने दिख रहा होगा लेकिन फिर भी जो हमें कमेंट दिख रहा है एक बार घूमे जो नजर में आ गया बोल दिये चलो आप सभी समझ गए इसको वैसे घटाने में कुछ है नहीं जादा आप लोग कर ले जाओगे जैसे जोड़ना होता वैसे घटाना होता है चले आगे बढ़े आप लोग यह बताओ समझ में आ रहा ना सबको मजा तो आ रही ना कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना किसी को बता दो अगर कोई दिक्कत हो रही तो बहिया बिल्कुल भी टेंसन मत लेना आप और मैं बार-बार बोल रहा हूं कलास को पूरा देखना यह भी डेसिमल में दिया है कि जड़ा सब्ट्रेक करके देखो कि देखो कितना आएगा सोच के बताओ चलो जल्दी करो फटा-फट इसको जो पहला अप्शन है 1.0321 दूसरा अप्शन है 0.00321 तीसरा अप्शन है 1.000 जो जीरो और जीरो हां चौता है नान अब दीच कि देखिए बहुत से साथी ने कमेंट कर दिया इसमें ठीक है बहुत अच्छे राज पटेल बिटा देखो परिसान ना रहो कमेंट ना करो पढ़ाई करो उत्तर तो बताते नहीं तुम हम नजर में कहां से आए उत्तर तो तुम बताओगी नहीं उत्तर बताओ सबसे पहले उत्तर सबसे पहले बताओ चलो देखो इसका ये पहला जो भी नंबर इसको ऐसे लिख लेंगे प्यार से इज्जट मांग सम्मान के साथ उसके बाद दूसरा वाला भी ऐसे लिख लेंगे पूरी इज्जट के साथ इसको भी ऐसे लिख लेंगे 1.0032 बस इनको क्या करना है चलो हां चलो अब देखो इसके ऊपर कुछ नहीं भाईया तो इसके ऊपर जीरो रखलो बराबर हो जाए इसका हिसाब अब देखो क्या करेंगे इसमें 0 से तो जो घटेगा नहीं इसमें से उधार ले जाएंगे दस में से 2 जाएगा कितना आएगा 8 10 में से 2 गया कितना आएगा 8 सही है न ये 1 बचा ये इसको एक उधार देगा भाई घटाना तो तुम लोग जानते हो अब इसमें तो कुछ करना है नहीं सिर्फ सब्ट्रेक करना है दस हमलो के नीचे दस हमलो लगा देना है अब अगर घटाना भी ना जानते हो तो बताओ जानते हो ना सभी तो 11 11 में से 3 गया 8 मुझे लग रहा कोई आपसं सही नहीं होगा ये 9 और ये 2.1 1.2988 1.2988 आपसं नंबर डी करेक्ट है कौन है आपसं नंबर डी सही है सब को समझ में आ रहा ना चलिए कोई अगर किसी को समस्या तो बता देना कोई दिक्कत है तो बता देना बिल्कुल ठीक है राज पटेल बच्चा आप ज्यादा डिसकस करोगे तो बलाक कर दिये जाओगे ठीक है इसलिए निवेदन है उत्तर बताओ अगर तुम्हें उत्तर नहीं आता है तो फिर क्या करें बताओ उ उत्तर नहीं आता आप सीखो पढ़ो कुछ दिन पढ़ो आने लगेगा फिर आप भी बताना आपका भी नाम बोला जाएगा आप अगर यह सोचो सिर्फ नाम के पीछे पढ़े रहो देखो यार एक चीज समझे लो आप चाहे छोटे हो या बड़े जिंदगी में अगर अच्छा काम करोगे ना तो खु नाम हो जाएगा मैनत करो कहीं भी इसकूल या कॉलेज में उसी चातर का नाम टीचर के मुह में रहता है सामने जो सबसे तेज होता है यह तो सबसे ज्यादा गदहा होता है जो मध्यम में होता उसका कोई नाम ज्यादा नहीं होता है तो यह घटाना भी आप कर लोगे अब ह करेंगे गुड़ा जोड़ हो गया घटाना हो गया आप गुड़ा पे आगए थोड़ा-थोड़ा सिर्फ और सिर्फ concept आपको सिखाना है बाकी तो आप सब जानते ही हो आप छोटके बच्चे थोड़ी हो चलो कि इसका correct कितना आएगा चलो बताओ इसका अंसर कितना आएगा पहला आपसंद इसका है डो तीन पाँच एक छे जीरो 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 अक्षे दूसरा है ऐश्कालो यह कि यह नुप पोछिस करें चलो बताओ राज पटेल बच्चा बताओ जल्दी बताओ अंसर बताओ तुम फटा फट चलो बताओ बताओ सत्मा में सेबंडी ऐसे लिखोगे सिर्फ डी यो भी नहीं लिखोगे सेबंडी लिखो जो सेबंडी लिखो या सेबंडी लिखो या सेबंडी लिखो या सेबंडी जब तुम आओगे ही नहीं कंप्रटीशन में तो क्यूं बोलूंगा कुल बिंदर कौर बहुत अच्छे अतुल कुमार बेटा तरीका गलत है क्यूниशन नंभर के साथ आंसर इंकलूट करोगे 7 है तो 7 जरूर लिखोगे अगर A है तो 7 है बी है तो 7 बी देखो कुछ भी नजानो तूम इधर देखो जाने तो छोड़ो हमें क्या करना है तीन नंबर का मल्टिपल करना गुडा करना है सबसे पहले हम पहला लिख लेंगे 0.03 into 0.001 into 2 देखो हम जानते हैं कि दस हमलों में बड़ा जमेला है और दस हमलों का गुडा करना हमें आ नहीं रहा है तो हमें काम करेंगे वो क्या है पता है आपको देखो मुझे लग रहा लाल वाले फिर लिखना ठीक नहीं है ना कम दिखता ना आप लोगों को तो सारी गिंती लिख लो जैसे उपर तीन है इसमें देखो वन है इसमें क्या है दो है बाकि और टेंसन छोड़ दो दसमलो का टेंसन आप छोड़ दो मुझे लग रहा बॉल्टेज बहुत कम है ठीक है दसमलो का टेंसन छोड़ दो बराबर कितना हो जाएगा अच्छे अब अब को दसमलो का टेंसन करना है वो क्या करना समझो कि यहां पर देखो कोई भी दसवाल नहीं यहां पर देखो तीन अंक पर दसमलो तो तीन दो ये पांच ये अब फाइनल में जो अंसर आएगा वो पांच अंक पर डेसिमल के साथ आएगा पांच अंक पर दसंबलो होगा तो बहिए एक अंक तो यही हो गया चार्टी सुनना बढ़ा लो यहां पर दसंबलो और जीरो दसंबलो के पहले जीरो अवस से बढ़ कोई भी सही नहीं है डी वाला सही है आप संडी सही है ठीक है अंसो मिसरा भी बता रहें बच्चा इसमें देखो यह आउर लंबा है भी में पांच ठी लगा है ठीक है आप लोग लिख लो इसकी मुझे लग रहा थोड़ा बराइटनेस बढ़ानी पड़ेगी हां क्योंकि बो क्या एंगे बढ़ रहा है लेख है जलो ठीक है मैं भी का कोई दिककत नहीं न चलो कोके अब तक थोड़ा सा ब्लर हो राता क्योंकि बोल्टेज कम है यहाँ पे लाइट का बोल्टेज कम हो जाता है चलिए ठीक है तो सबको समझ में आ गया ना सबको समझ में आ गया लिख लो फटाफट आगे बढ़ते ही अगला सवाल का जबाद दीजिए अच्छा एक बात मुझे बताओ क्या हम बहुत धीरे धीरे कोईश्चन कर रहें क्या और तेज करना चाहिए फास्ट क्या और फास्ट करना चाहिए क्या अगला लिखो अगला लिखो आठ नमबर डाल दो 0.001 इंटु 0.1 इसका अंसर कितना आएगा बहिया बता दो चलो चलो बता दो बता दो बता दो ये बता दो कितना आएगा कोई बताए निमन दुर्गा परधान रोसन यां भाई गेमिंग ठीक है बहुत अच्छा मेहनत करो होगा देखो समझो मैं बताता हूं इसमें आपको क्या करना है सिर्फ और सिर्फ इसमें वन है इसमें भी वन ही है तो फाइनल में मुल्टीफल करने पर वन आएगा वन के सिवा और तो कुछ आएगा नहीं हां सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा भाई साब वान आएगा बाबू तो वन को क्या करोगे आप लिख लो यहीं वन अंसर हो गया लेकिन दसंबलो का हिसाब करोगे यहां पर एक अंक पर है यहां पर तीन अंक पर है तो चार अंक पर दसंबलो होगा एक यह खुद है तीन ठी स चाप लोग फटाफट आगे बढ़ते हैं चलो जल्दी लिख लो देखिए आगे बढ़ते हैं अगला समझ यह आप सभी रेगुलर कलास में आया करिए और पढ़िए सब समझ में आएगा नाइन नंबर में चले यह था दसमलो का क्या जोड घटाना और गुड़ा बहुत ज़्यादा कोईश्चन समफिलाल नहीं कर रहें इसमें आप लोग सोच रहे होंगे कि काहें इतना ज्यादा कुश्चन नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें आगे बढ़ाना है फटा फटा आपको और सब आपको आना भी चाहिए चलो तीन दो यह डिवाइड वाई क्या होगा समझते चलो जीरो पॉइंट जीरो दो लिखो बता इसका अंसर कितना है आपको सोच के बताओ इसका अंसर कितना आएगा पहला आपसे ने इसका 0.16 आएगा दूसरा है 0.016 आएगा तीसरा 16 आएगा चोथा नानों दीज नाइन में A B C क्या आएगा जरा सोच के बताओ A B C क्या आएगा बता जल्दी करो फटा-फट दीर ना करो भी कितना आएगा कोई एनिवन जोती सिंग लबली सिंग संजय अंकूस देखो हम बताते हैं सबसे पहले यह नंबर लिख लो यहां पर डेसिमल जीरो यह गड़वड हो रहा है अरे भाई इसको लिख लिया तुमने इसको अटाओ बाग कचिना लगाओ 0.02 इनको हमें क्या करना है हल करना है सब को समझ में आ रहा है देखो समझते चलो पूरी बातों को समझ नहीं पा रहे हैं यह बगल बगल मुझे कुछ समझ में नहीं हरा कैसे क्या करना है तो इनको हम क्या करेंगे बीच में करेंगे ठीक है मुझे लग रहा है कि देखो थोड़ा सा कम करता हूं चलो देखो समझो तो इनको क्या करेंगे हम थोड़ा बीच में करेंगे बीच में मतलब अरे ऐसे कर लेंगे यह भाग का चिन हटा के इनको नीचे भी तो लिख सकते हैं नीचे भी तो लिख सकते हैं कि नहीं बोलो जैसे यह लिखा है वैसे इसको भी लिख सकते हो भाग का य पीचे भी है दसमलो हो जाएगा खतम फाइनल में 16 बटदो आएगा बचवा वो सुरी 32 बटदो मतलब 16 इसका अंसर होगा सी नंबर सही है रफतार गोलु आ रहा मनोज यादो बहुत अच्छे बेरी गुड बच्चे चलो समझ में आ गया सबको ना यह होता तरीका दसमलो का भाग लेकिन यहां पर जुगार लग गया क्योंकि दसमलो बराबर बराबर अंक पर था अरे गदों अगर ऐसा ना होता तो क्या होता जरा देखो इदर साइड में हमारी बात को आप भूरा मत मानना मैं तो प्यार से बोलता हूं कितना बड़ा प्यार है तभी तुमें पढ लगा वह बताओ कितना आएगा चलो जल्दी करूं । दीर करो पांच घैटा नॉट पचओ चलो जल्दी बता दो कितना आएगा सोचके चलो चलो ऐब इसका अनसर बदल जाएगा यह तो ऐसे ही रहेगा इसके नीचे यह आएगा यह से silmen कर लेगा अपना आप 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 कि दसम्लो तो इसमें भी दो अंक पर ही है इसमें भी दो ही अंक पर है दसम्लो बटा ऐसा तो गलत है उसके बाद तो हम यहां भी जीरो बढ़ा सकते है अब बताओ कितना आएगा सोच के बताओ कितना आएगा इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं यह ऐसे कर दें इसका भी दसंबलों यह जीरो हटा सकते हैं दसंबलों के बाद कोई गिंती है फिर कितना भी जीरो है उसका कोई मतलब नहीं होता है हम वो जीरो हटा सकते हैं उससे भगा सकते हैं समझ गए ना समझ गए ना फिर क्या करेंगे बताओ फिर अब क्या करेंगे देखो आप फंडा समझो अगर मैं एकदम बेसिक चलूं तो इसको थोड़ा बढ़ा करके एक्सपलें करना पड़ेगा वो समझो कैसे है कि देखू नार стар हमें सबसे पहले एक काम करना नीचे से दसंबलो ऑठाना एक बार उप्धर उपर्स एक्षिसना ठोगा स्टाना या द обнаруж नाथ है तो हमें नीचे का दसमलों के लिए हो गया काम अब हमें ऊपर फे भी दसमलों हटाना है तो हम क्या करेंगे बताओ क्या करेंगे देखो यह फंड़ा लगता है कि नहीं मैं ट्राई करता हूं ऊपर नीचे इसमें क्या करेंगे फिर दो अंक पर दसमलों है तो सौ से बुड़ा करेंगे तो चल ये इतना हो जाएगा नीचे का हो जाएगा तीन जीरो नीचे हमें एक अंक पर दसनवलो लगाना है उपर कितना पर लगाना है भाई को ऊपर दो अंक पर दसन जना तो ड़ Series लगाएंगे है क्यों है कुई पर क्या होगा यह 2020 बटा 200 बचे गाए ट्रीक काट दो यह तो गड़बड हो गया मुझे लग रहा है बताओ क्या यह सही हुआ कि नहीं आपको एक एक step by step करना होगा चलो जल्दी से बताओ यह सही है कि नहीं कितने लोगों को लग रहा है यह सही है देखो इसको आप कई तरीके से कर सकते हो कुछ लोग तो ऐसे भी कर देंगे बीना कुछ किये बिना कल्कुलेशन करे ही कर देंगे आप ऐसे समझे लो वह 32,50 है या 20,50 है बस वह क्या है 32,50 है वह क्या है 20,50 है चलो जल्दी करो फटा फट हो गया सभी कर लिए देखो अब मैं आगे बताता हूं आगे समझो क्या यह सही है कि नहीं सही है अब यह तो इसमें मालूमी ने चलेगा यह घृत अब देखो मैं बनाता हूं यह काम करो तुम यह 32ए बीस बचा यह ना बहुत अब यह हो गया 16 अब यह हो गया pops डागा वाईनल में 1.6 हो गया या ना कितना प्भारा को भुण समझ में आया की नहीं आया संज में कि नहीं तरीका सही था ना जो मैंने बताया वो गलत नहीं था सची था वो गूमके वहीं गया फिर से कि लिख लो फटाफट लिख लो चैप обрат Lado Penis सब QES स समझ में न जी ठावक जी अच्यान कानाम है गुड्मॉरं को क्यों करें दो इन को बो के जाना नहीं अगर गड़ित सीखना है बाबू ठीक है अगर आप चले गए नहीं तो मेरा दिल तूट जाता है अंदर मतलब छोटा-चोटा हो जाता तर टुकड़ा तुकड़ा में फिर मैं पढ़ाऊंगा नहीं में बंद कर दूंगा जान लो अगर एक भी बच्चा कम हु मुपां आफिए हं क्साइब है क्लकुलेशन में बच्चे इसी में लटकते हैं क्यान है एक मिनेट मैं इसको चारजिंग में लगा देता हूं सिस्टम लोगया बैटरी भाई तोड़ा सबस यह लो ओके चलू नहीं हुआ भी आप लोग जल्दी से सभी साथी सेशन को लाइक करो मैं इसको चार्जिंग में लगा के बस आगे बढ़ता हूं तुरंट आज यहां पर कोई है नहीं क्योंकि इस समय लोग बहुत बिजी चल रहे हैं अब अगला देखो next question number 10 देखिए सिर्फ और सिर्फ कल्कुलेशन अगर आपको आता अच्छे से न तो आप mathematics बड़े प्यार से निकाल ले जाओ कि चाहे कोई भी परिक्षा हो लेकिन कल्कुलेशन में होता है कल्कुलेशन कब आता है जब हमें छोटी-छोटी सारी चीजें आ देखो समझो दर्फ नंबर अगला देखो देखो कुछ बच्चे चलेगे तो चार शी बच्चे चलेगे अगला देखो 2.16 divided by 0.8 बताओ इसका अंसर कितना आएगा जरा सोच के बताओ कोई भी रेड कलर में लिखा है दिख तो रहा है कि नहीं दिख रहा है कुछ ज्यादा चमक रहा है क्या बोर्ड बता देना अगर कोई दिक्कत होगी तो बिल्कुल टेंसन मत लेना ठिक है ज्यादा चमक होग बता देना चलो फटा फट लिखो आज यह बहुत डिश्टर्व हो रहा क्योंकि बोल्टेज ज्यादा कम हो रहा है इस वजह से चमक कभी ज़्यादा हो जाती कभी कम हो जाती अ युट अग्या direction चले है चलो देखो इसका अंसर कितना आएगा निए घुद डिख रहा खल कर देख करेंगल को चलो आप देखो इसका जो पहला आप सोन है वह जाएगा अि आट से बाग करोगे तो कितना होगा वह यह कटेगा क्या कि दो तीन कि का बैतर है सब कुछ गुड है कोई दिक्कत नहीं है बच्चे चलो कि कि का मस्त है सब कुछ मस्त है एकदम पूरा मस्त है दस में देखो अंकुस का आगया मनोज का आगया अम्रीस का आगया प्रियंका चिरोंजी लाल संद्या देखो इसको ऐसे लिखते हैंगे 2.16 नीचे लिखेंगे 0.8 हमें क्या करना है उपर फे 10 अमलो हटाना है नीचे से हटाना एक चीज हम यहां पर और भी समझावता कर सकते हैं साथाकड में अगर बेशिक ना करें बहुत वएसे समझे तो इसमें हम एक समझावता यह कर सकते हैं कि ऊपर दो औंकपर दसमलो है नीचे bow estp काम करें। उपर से दसम्लों एक उंक नाई साइट थे और नीचे का दसम्लों खतम कर दे यह को सकता है किने बोलो यह सम्झावत है कि उपर क्या दो तक एक और नीचे ऊजचा दें क्यूंध कि से डोंग पर है क्लिण नीचे अगर ऐसे हो था 2.16 और 0.08 होता तब तो भीया काम बना था जितना तुमारे पास प्रावसानी है प्रॉबलम है उतना मेरे पास भी है दोनों लोग बराबर थे मतलब दसमलो हम पूरी तरह से हटा सकते थे अगर दोनों पर बराबर बराबर अंक पर दसमलो होता ओबर दो पर नीचे भी दो पर तो हम पूरी तरह सकते हैं अन्षो म सब और किड़ो हिसे अन्षो मिष्टीट नहीं चलरा माई ठीक है कि तुम्हारा इंटरनेट नहीं चल तो इम पर लाखों का सेट perse हम बनाए करेंगे अब ऊपर एक अंक पर दसम्लों है तो हमें काम कर सकते हैं उपर फे दसम्लों फाइनल में हटा दो नीचे एक जीरो बढ़ा दो क्यों ये समझ में आया की नहीं बोलो ये समझ में आया की नहीं सबको समझ में आया ना भाईया आया ना बबुआ चलो फटा फट इसको भी लिखो इसको भी लिखो अब इसको हल करेंगे इसमें पता नहीं कैसे दिख रहा है चलो ठीक है अब क्या करेंगे अब इसको हमें हल करना है कल्पुलेशन करना है काटो पीटो इसको छोटा करो जितना कर सको बस और क्या करना है इसमें मुझे लग रहा है कोई भी आपसंसाई नहीं होगा देखो यह 8 से कटेगा क्या लाइश्ट में 6 है कभी भी 8 से नहीं कटे यह कभी आनी रहा है ठीक है आप यहीं पर इसको खतम कर सकते हो छोड़ सकते हो अगर आप संग कि अकार्डिंग हल करना है competition की परिक्षा में कहीं ऐसा कुछ है तब लेकिन ऐसा कुछ आता नहीं competition में हमें calculation करना है तो देखो अगर हम इसे चार से काटे तो नहीं चार से कटने वाला है नहीं है दो से कटेगा दो एक कम दो 108 आजाएगा चालीस आजाएगा कि इतने से कटेगा कोई बताएगा कि एक ही बार में कट जाए दूबारा ना काड़ना पड़े देखो सम संख्या से ही कटेगा अगर हम इसे 4 से काड़ दें यह 4 से कभी कटेगा नहीं आज से आट दूना सोला आट से कटेगा यह देखो आड़ दामा ऐसी आट दूना सोला यह हो जाएगा पाँच बचएगा और सटे छपन यहीं सही है 27 बटा 10 बराबर आएगा 2.7 क्या आएगा भ्या? 2.7 आएगा बहुत अच्छे 2.7 आएगा कोई भी आप सन्स आइध नहीं होगा कोई भी आप सन्स आइध नहीं होगा समझ में आये ना छापलो फटा फट चापलो तो बिल्कुल भी टेंसन मत लेना तुम चलो आगे बढ़ें ठीक है बिल्कुल मस्त है सब कुछ एकदम मस्त है कोई दिक्कत नहीं किसी को ना कोई समझ से आओगी तो कमेंट करके बता देना कि मुझे दिक्कत हो रही है गड़बड हो रहा है हमारा चलो तो आगे बढ़ते हैं सबको समझ में आए ना देखो यह क्या है क्लकुलेशन है इसी को क्या बोलते हैं कलकुलेशन अगराप इसेём ऐसे करोगे बहतर होगा अब आप लोग बताऊ मुझे अब में बताऊंगा निक्योंकि मैं बहुत बता दिया अब तुम लोग कुछ पís कार ले लो मानलो 4.32 डिवाइड भाई 912 इसका आंसर कितना आएगा कोई बताए निवन बिना आप संके बिना आप संके बताओ आप लोग चलो जल्दी करो तोईता गोला अरपीता तूब दूबे अरपीता जी बताइए जब आप दीजिए आप सभी को पता नहीं है देखिए आप समझे बोर्ड मास रूल जो इसका मतलब है पहले यह हम लोग सीखेंगे इसमें यह तो बोर्ड मास रूल का परयाप्त कुईश्चन नहीं है इसमें कुछ ही चीज़े हैं लेकिन स्टार्टिंग का है यह इसमें हम लोगों को क्या करना होता है धेर सारे जो साइ सुपलिफाई करके एक अंसर लाना होता है उसका ही एक रूल होता है क्यों हम सीश्टम से हल करते हैं सीरियल करते हैं वी का मतलब क्या होता है सभी जल्दी से कमेंट कर दो ये रेकर्स होता है वो मतलब होता आफ आफ का मतलब होता है वो जैसे इसे हिंदी में तो का बोलते हैं या फिर जैसे कोई भी रासी यक्स के स्कॉयर के रूप में है या अंडरूट के रूप में है तो आफ मेंस का या फिर अधर मतलब जो अधर यह सारी रासियों का जो सिंप्लिफिकेशन होता दूसरे नंबर पे होता है वहीं डी का मतलब होता है डिवीजन इस होता है भाग यह सीरियल है यह बहुत ही कठीन है इंदी इसकी पोश्ठक तो हिंदी आसान नहीं इंगलिस आसान है समझ रहे होना सभी आज पटे लारा समझ में अब देखो यह हो गए तीन लेटर के मतलब यम का मतलब होता है यहां पे मल्टीपल मतलब गुड़ा आप लोग को बिल्कुल सुरू से सीखना है और यह बिल्कुल यूटूब पे पूरा कलास चलेगी इसे क्या बोलता है एडिसन मतलब जोड यह क्या है सब्स्ट्रेक्शन मतलब गटाना ठीक है यह क्या है गटाना यह कुल मिला करके पूरा फुल फारम है ब्रूर्ड मास रूल का रेगुलर कलास देखना हर दिन देखना अगर आप सीखना चाहते हो जादा फे जादा कलास को सेर करिए सभी बच्चे एक साथ आईए यूटूब पे हो सकता बाद में ये वीडियो उपलब्स ना रहे इसलिए रात में 9 बजे ही देख लो 9 से 10 के बीच में देख लो नहीं ब करना है देखिए प्यारे साथियों यहां पर अगर हम इसके अनुसार चलें तो क्या क्या है पहले बताव मुझे ब्रेकट है क्या कोई बोले इसमें ब्रेकट है क्या क्या इसमें आफ है मतलब यह सौरी अधर रासिया या फिर आफ जो भी समझो आप दोनों ले सकते हो या तो गुड़ा का चिन्न मतलब आपको मतलब यह समझो egप इसे उत्कुराना हो गया बoden और जैसे क्या इसमें कोई रासे इसकुरायर में है या कोई अंडरूट में है नहीं है मिन से काहीं और गुण तो क्या इसमें कहीं गुड़ा का चिन्ह है नहीं है राजवंती अंसु मिस्रा चिराग वे तिन लोग का कमेंट आरा पहले ठीक है नहीं है इसमें है क्या फिर जो कुछ नहीं तो इसमें a means addition है yes means subtraction है सिर्फ दो चिन्दा है तो दोनों में से मुझे ये बताओ पहले plus का आता है कि पहले minus वाला भाई इसमें a पहले है yes बाद में है ना तो पहले a means addition पहले क्या करेंगे जोडने वाला काम करेंगे ठीक है चलो देखो तो जोडेंगे क्या क्या जुडेगा ये समझो जो जो गिंती के पहले plus का चिन्द है या फिर कोई चिन्द नहीं है वो जुडेगी बाकी और जिसके पहले minus है वो घट जाएगा तो देखो बच्चा ये 14 भी plus में है और ये 5 भी plus में है 1 भी plus में है इन सबको तुम जोड़ लोगे तो 14 पांच हो जाएगा वो नई से 20 सबको जोड़ लोगे तो हो जाएगा 20 माइनस कदो अब लाइस्ट में जब कुछ नहीं बचा तो घटाई लेंगे मजबूरी में कितना है घटार आएगा सबको समझ में आया सबी बोलो जल्दी से यास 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 समझ में आया और हाँ एक बात और प्रामिस करोगे खुद से कसम खाके कि कलाश छोड़ के नहीं जाओगे अगर गड़ित सीखना है छोड़ के नहीं जाना हो सकता है आपको यह आ रहा हो लेकिन अभी बहुत कुछ इसमें हम सिखाएंगे उसमें से कुछ चीजें ऐसी भी होंगी जो आपको नहीं आ रही होंगी अगर आप step by step देखोगे बाकी YouTube पे वीडियो खोज लोगे कहीं 10 वीडियो मिल गया कहीं 5 वीडियो मिल गया किसी चैनल पे 20 मिल गया लेकिन किसी भी चैनल पे पूरा नहीं मिलेका complete तुम्हें लगेगा कि दो चार टॉपिक सीख के पूरा सीख गयो लेकिन जब competition वाली गड़िद लेके बैटोगे ना तो लगेगा भी कम ही बची है चलो आगे देखो question number second 43 कि इसमें नाइन इसका आंसर कितना आ सकता है कोई बताएगा कोई बताएगा चिरोंजी लाल जी आप ही बतादो बाभू चलो चांदनी कुमारी तभी कोसिस करो एक बार चल दी से फटाफट देर ना करो भाई देखो यार मजा नहीं आती अगर आप लोग सर नहीं बताते ट्राइग नहीं करते हो आज यह मेरा सिस्टम गड़वड इसी में सवारज गया है और यह मैं चुड़ाया भी नहीं इसको छोटा हो रहा है इस वजासे कोई बताएगा देखो बहुत से बच्चों के उत्तर भी आ रहे हैं सपना कुमारी राज पटेल संजू तोयता गोला और कोई निवन ठीक है सभी कोशिस करते रहो भाई बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड देखो 40 हा रहा है रभी संकर ठीक है अब देखो मैं बताता हूं बहुत ही सिंपल सा है इसमें बोर्ड मार्स रूल का सारा फंसन नहीं है सब कुछ नहीं इसम में यम एस है तो पहले यम करेंगे फिर ए करेंगे फिर यस करेंगे तो समझो इधर साइड में यम करेंगे फिर ए करेंगे फिर क्या करेंगे यस करेंगे ओके तो यह 43 है प्लस सबसे पहले यम करेंगे मतलब मल्टिपल तीन का दो में गुड़ा 6 और माइनस यह 9 यह पहला इस्टप हो गया दूसरा इस्टप में करेंगे मतलब एडिशन करेंगे तो यह प्लस में है यह भी देखो प्लस में है यह जुड़ेगा तो 43 कितना आएगा चालिस आएगा अंजली कुमारी बहुत अच्छे सपना कुमारी आरती गिरी पॉसिस आप लोग करते रहो बाकी कोई टैंसर नहीं आती है गारंटी हमारी है कि आपको मैत आएगी मैत आएगी नहीं दोड़ेगी बुलेट ट्रेन की स्पीड से ज्यादा तेज़ दोड़ेगी बस आपको क्या करना है पढ़ते रहें है कुछ क्विस्टन हमने यहां पर बनाये हुए है और कुछ आसान कुष्टन भी आप देखो पहले जब ना थोड़ जो भी topic हैं पहले उनको पढ़ें अगर आपको आने लगा तो आपका confidence बढ़ेगा अंदर से खुसी होगी मतलब मन लगेगा आपका कि नहीं मुझे पढ़ना चाहिए अगर आप बड़ा सा कुछन लेके बढ़ जाओगे नहीं आएगा तो नींद आएगी निरासा लगेगी फिर पढ़ने का मन नहीं करेगा इसलिए छोटे छोटे बढ़ो step by step पढ़ो और आगे बढ़ो ठीक है अगर आपका confidence बढ़ता है जैसे यहां पर class में अगर देखोगे तो आपका confidence level काफी जादा हो जाएगा क्योंकि आपको आएगा अगर आएगा तो फिर आगे काम बनता गया यह थोड़ा चोटा कर लो भाई यह ऐसा नहीं तो क्या है ना अभी अगर दस हमलो गयरा हो गया तो थोड़ा बड़ा हो जाएगा कोई बताए ताहुल कुमार बच्चा उत्तर बताओ लबिंग संजू राज पटेल चलिए बताइए चल्दी करिए देर मत करिये फटाफट देखो अब क्या करना इसमें इसमें अगर देखो तो जैसे जैसे हम कोईश्चन पर आगे बढ़ रहे हमारा बिस्तार हो रहा है मतलब extension हो रहा है क्वेस्चन का हो रहा है कि नहीं पहले जो मैंने किया उसमें सिर्फ जोडना घटाना था दूसरा मैंने जो किया था उसके बाद उसमें जोडना क्ठाना गुड़ा भी था अब की वाले में देखो जोडना घटाना गुड़ा भाग सब है वो भू है कि नहीं हां है ना भाया तो चलनो सबसे पहले क्या करेंगे और कोई बताएगा सबसे यह पार्ट हम सबसे पहले करेंगे फिर यह पार्ट करेंगे मल्टिपल और फिर यह प्लस वाला करेंगे तीन नंबर पर यह करेंगे लाश्ट में सबसे बाद में चुपचा बचा खुचा चार नंबर पर इसको करेंगे सब को समझ में आया ना क्लास को पूरा देखना मैं फिर से बोल रहा हूं अगर सीखना है तो पूरा देखना जाना नहीं बीच में चलो तो बच्चा सबसे पहले भाग करेंगे बाबू उसके पहले कि जितने भी फंसा ने उसको ऐसे जो भी नंबर हैं वैसे लिख लिए तो चे और तीन पीच में भाग का साइन है आपको पता छे में तीन का भाग करेंगे दो आएगा यानि यह कितना हो गया दो अब इसका मतलब यह कि हमने यह इतना बाजी मार लिया इसको हल कर लिए इसका काम खतम हो गया पाकी का जो जैसे बच्चरा बच्चा वह से लिख गुड़ा का चार पस हो गया जितने चिन है उतने लाइन में लगेगा दूसरे लाइन में क्या करेंगे गुड़ा करेंगे यह दूसरे नंबर पर मल्टीपल था आपकी इसको करेंगे तो वहां तक हम इनको ऐसे लिख लेंगे 12 प्लस 2 माइनस जिदू चूँ काट अब यह राज पटेल रवी संकर तोयता गोला संजू ठीक है आप लोग देखो एक बार कोशिस किया करो बस बिल्कुल टेंसन मत लेना हिम्मत नहीं हारना कभी गड़ित आएगी क्योंकि हमारे पास बहुत हताफ निराश चातर आते हैं ऐसे इसे गल्स जो काफी ज्यादा एज के हो हो चुके होते हैं मतलब होती है कि मैथ की वज़ा से नहीं मिल रही है है तो बिल्कुल आप मतलो मैत की तो जिम्मेदारी हमारी है बाकी और सब्जक्ट आप पढ़िए और जो सिस्टम गडबड हुआ है इसमें आप पढ़े लिखे लोग चुनाओं में भी भाग लीजिए बाई तभी तो कुछ बदलने वाला है ना कि पढ़ाई की कीमत भी लोगों को मालूम होनी चाहिए जिस देश में सबसे ज्यादा इज्जत मान सम्मान होता है तो नेताओं का होता है और चुनाओं का होता है बाकी टीचर या पढ़ाई या स्वास्त इसका कोई मतलब नहीं है कोई माइने नहीं है कोई मतलब वरियता नहीं मिलती कि यह सबसे बड़ा क्या है मतलब क्या आग इसका आंसर आप लोग गेस करिए प्लस थ्री इंटू सेवन इसका आंसर कोई बताएगा कृष्णा गुपता बताईए जब आप दीजिए एक एक अभी इसमें कुश्चन और भी है थोड़ा सही और आगे बढ़ेगा इसको मुझे मिटाना पड़ेगा चलो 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 माइनस टेन डिवाइड वाइड वाइड दो माइनस टेन डिवाइड वाइड वाइड दो चलो इसका अंसर कोई बताएगा देखो यह थोड़ा और विष्ठित हो गया ना ुसमें कुछ और चीज़ें सामिल हो गई और naar इसमें कुछ और चीज़ें सामिल हो गई को इस चलो बताओ कोई बताएगा अनिमन रोबिन लबिंग संजू मानसी पोई बताएगा भाई कोसिस करो यार देखो ट्राइ करो कुछ भी बताओ तुम गलत सही कुछ बताओ कमेंट करते हो तो मुझे लगता है कि आप लोग कोसिस कर रहे हो कमेंटी नहीं करते हो तो फिर भाएद गंदा लगठा है चलो ठीक है हाव चलो देखते हैं सबसे पहले अभी आपने देखा था ج जो बूर्ड मास्ट रूल का ये ज़ो नाम है इसी नाम के अंदर सब आपने क्या देखा थाह पहले ब्रेकट करते हैं कुछ ज़यादा कुछ ज्यादा ही चमक्रा मुझे लग रहा है फीका दिख रहा है कि प्रियंकर आज का तेइस हा रहा है चांदनी कुमारी कभी आ गया कृष्णा गुपता देखो बच्चे सबसे पहले इसमें ब्रेकट तो है नहीं हो है मतलब अधर या आफ तो एक प्रकार सी अधर है मतलब को पता है इसको कहीं दूसरी जगल आके निप्टालो यह इसका मतलब सिर्फ इतना ही हुआ इससे ज्यादा कुछ नहीं हुआ यह कितना हो जाएगा भाई काट दोगे इस पर गुड़ा का चिन लग जाएगा जानते हो जब यह रहे यार यह से बनाएगा मतलब यह फाइनल नहीं हो गया ना सेजल जैसवाल लेट नहीं होना है ठीक है देखिए नंबर स्क्रीन पर जो चल रहा है ना बाबू उस पर अगर आप वाट्सप का ग्रूप जॉइन करना चाहते हो तो ग्रूप जॉइन लिखके भेज़ दो अपना नाम के साथ में जॉइन कर दिया जाए है यह मैं आप क्या करेंगे डिवीजन हाँ डिवीजन है डिवीजन करेंगे तो चलो डिवीजन कर लेते हैं यहां पर दिया है उसके पहले जो जैसे है उसे वैसे ही लिख देंगे बस कुछ नहीं करना है यहां तक वैसे लिख देना यह चिन भी वैसे लगा देना है लेकि बिल्कुल टेंसन मत लेना बिल्कुल गड़ित आएगी बिल्कुल 100 परसेंट आएगी चलो अब अगले स्टप में भीया मल्टिपल डिविजन के बाद मल्टिपल होता है तो यह कर लो तो सेवन प्लस यह तीन सत्य काइस माइनस का पांच बाकी का जैसे है वैसे लिख दोगे उसमें कोई बदलाव नहीं होगा जैसे है वैसे लिख दोगे बाकी का चलो यह देखो परिंग ओफरिंग तो नहीं हो रहा है ना ठीक है कि इतना दिखतो रहा है ना नीचे अब सिर्फ दो चिन बचा है यह प्लस है यह माइनस है प्लस प्लस जूड़ जायेगा यह हो जायेगा 28 नीचे दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं 28-5 फाइनल में आएगा 23 कि इतना आया 23 कि अपको समझ में आया देख लीजिए मैं सामने से हट गया हूं चुप गया हूं आधा दिख रहा हूं एक आख दिख रही दोनों ने दिख रही है आप लोग को क्वेश्चन दिखना चाहिए एक आया समझ में आर्थिगिरी आपको भी आया परसा सिंग लबिंग संजू स्युकांत सुकला राज पटेल सबको आया समझ में जल्दी से सभी बोलो यस फटा फट यस और सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे यह आपके पीवियार स्टेडी परिवार का तीसरा चैनल है जो चैनल नंबर 2 के नाम से है ना पीवियार स्टेड अब भी नहीं है पिच्चर दिखाऊंगे ट्रेलर एसे कुछ है मुझे याद नहीं है लेकिन कुछ-कुछ याद आ रहा है फिलहाल हम वह नहीं दिखाने वाले हैं मैं थे बोरिंग सब्जक्ट है ना लेकिन इसको हमें क्या करना है इसको हमें थोड़ा प्यारा बनाना है पर जब प्यारा बन जाएगा ना तो फिर दिल लग जाएगा इसमें और आपको पता है जहां दिल लग जाता वहां क्या होता है निंद नहीं आती न और क्या क्या होता है वो तो सब जानते हो न तुम लोग जानते हो न चलो निंद नहीं आती है और चैन नहीं आता है दिल को करार नहीं कि बहुत सारी बिमारियां हो जाती है ज्यादा अगर हम ध्यान देंगे तो और बढ़ जाएंगी इसलिए चलो कुश्चन पर चलते हैं कौन सा हो जाएगा छठा नंबर डाल दो देखिए आप कोश्चक भी हम लगाएंगे क्योंकि अब तक कोश्चक तो लगाते नहीं थे यह टू प्लस सेबन माइनस का नाइन क्या लिखोगे माइनस का नाइन और इंटू थ्री देखिए अब हम धीरे धीरे बिस्तरित कर रहें इसको अब इसमें कोश्चक भी आ रहा है प्रेकट भी सामिल हो रहा है ना हो रहा ना सामिल अब तक कोश्चक वाला नहीं था अब मुझे यह बताओ सबसे पहले इसमें क्या करेंगे देखो भाई आप लोग कोश्च करो बाबू ठीक है अगर ट्राई करते हो न तो बहुत बेसर होता है फुल बिंदर कौर कौन है भाई बार-बार कर रहा है एक ही कमेंट अगर बार-बार कोई कापी पेस्ट करेगा तो उससे एकदम से बलक कर देंगे मिटर राज पटेल समझ रहे हो न बच्चा राजवन्ती कुछ लोगों को कमेंट मुझे बड़े लंबे चाउने दिख रहे हैं नहीं को बोल रहा हूं एक कमेंट एक ही बार करो दूसरी बात लिखो तो करो उसको पेस्ट ना करो ने तो तुमको अम एकदम से पेस्ट कर द जो भी इसमें दिये रहेंगे तो सबसे पहले हम करेंगे भी मिंस ब्रेकट अब ब्रेकट का भी रूल होता है देखो ब्रेकट चार प्रकार का होता है ना मुख के रूप से यह एक्टी है इसे होता टेंट का मिड़का इसे बहुत सुंदर नहीं बना लेकिन हाँ काम तो इसमें भी होता है सिस्टम क्या होता है अगर कहीं किसी कुष्चन में चारों कोश्ठक दिये हैं तो सबसे पहले चुटकववा को हल करते हैं एकदम चुटकववा उसके बाद उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर सबसे बड़ा जैसे देखो घर में सबसे बड़े की चलो देखो, तो सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, छोटा कोशठक कल करेंगे, हाँ, नाम तुम्हें बताया नहीं, यह बढ़ा कोश्ठक सबसे पहले इसमें छोटा कोश्टा करेंगे उसके पहले जो भी जैसे हैं इनको ऐसे लिख देंगे यह 14 किन इंटू फोटा कोश्टक में जो भी हैं इनकी सारी गत्विधियां कर लेंगे तो साथ दो हो जाएंगे नौ माइनस करना और इंटू तीन को यह नौ जो है साथ दो जोड़ने पर आया था दूसरा वाला नौ पहले से था उसको मैंने लिखा है कि समझ में आया ना किसी को क प्रॉब्लम नहीं ना चलो आगे बढ़ें को कोई 99 बता रहा है ठीक है कोसिस करो बहुत अच्छे बच्चे लेकिन बड़ा कोश्टक के अंदर ही तो सारी कहानी है इसमें फिर क्या करेंगे फिर अंदर में गुड़ा का चिन है और माइनस का चिन है तो पहले क्या करेंगे गुड़ा करेंगे तो सारे को जो भी मल्टिपल इनको मल्टिपल कर लो सिम्पल सी बात है 149 कितना हो जाएगा 126 और माइनस 937 ठीक है 99 आएगा इस हिसाब से तो कितना आएगा 99 कि कुछ गड़वड है का इसमें 10 डिवाइड बाइड दो एक कुष्चन पूरा लिखा ही नहीं गया था ना उस हिसाब से ठीक है जितना लिखा था उतना ठीक है इसमें और भी थोड़ा विश्तरित था तो थोड़ा आंसर इसका छोटा हो जाता अंसु समझ में आया अतुल कुमार आपको भी आया तिराग तो इस तरह से साथियों आप लोग यह कुष्चन कर ले जाओगे ना बोलो कर ले जाओगे सभी बोलो यास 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 कर ले जाओगे ना यस बोलो यास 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 सभी कर ले जाओगे नहीं समझ में आएगा बिल्कुल टेंसर मत लेना ठीक है बच्चा देखो एक ही बात को को बार-बार ना कमेंट करो में कई बार बोल फ़स्ट कुस्टन हम यहां पर लिखेंगे एकदम छोटा कुस्टन चुकि हम जीरो लेबल से चलते हैं तो यह बताओ बच्चा छे और आठ का क्या होगा चलो कोई भी बता दे छे और आठ का लसीम क्या होगा और लसीम जैसा कि आपको पता है यह तीन लेटर से मिलके बना है तो भाईया इनका मतलब होता है लीस्ट ल-e-a-s-t इंग्लिस यही तो होती ना कॉमन कॉमन मल्टीपल अब यह नाम हों आपको कम समझ में आएगा सिर्फ आपको बेसिक फंड़ा समझ में आएगा जो आप समझना चाहते हैं वो मैं बता रहा हूं बस आप देखते जाओ ठीक है इसका कोई आंसर बताया कोई नहीं बता रहा आप इनों दो बता रहें गलत है ज इसे आता है दो हो इसका LCM पता नहीं कहां से गिरे हो तुम चलो HCM दो होगा बच्चा LCM दो नहीं होगा अब देखो समझो लिस्ट कामन मल्टीपल इसे क्या बोलते जानते हो लगुत्तम समाप वर्ते हिंदी में इसका नाम जो होता बड़ा ही खतरनाक है हिंदी नाम यह होता है लगुत्तम समाप वर्ते यह वर्तक नहीं होता है महत्तम समाप वर्तक होता है HCF में ठीक है क्या होता है महत्तम समाप वर्तक उधर साइड दिखेगा हाँ दिखेगा समाप वर्तक यह इसके हिंदी नाम है तो देखो इधर साइड में समझो हाँ बिल्कुल 24 हो सकता है ठीक है देखो एक्चुली LCM होता क्या है यह एक गुड़ज होता है यह फैक्टर नहीं होता जैसे यहां पे देखो है लिस्ट कामन मल्टीपल यानी एक ऐसा मल्टीपल एक ऐसा गुड़ज जो इन दोनों से कट जाए दोनों नमबर से आप समझ रहे हो ना मतलब इनके पापा को खोजना है यानी यह दोनों जिसके पुत्र है आप समझ गया लस स्विस के दोनों क्या बेटे पुत्र हैं मतलब पुत्र पुत्रियां कुछ भी समझ लो तुम समझ मे Сам मैं इसम एघ हुशित्र इड़क एसम इए हंग में क्या होता है गण माछतना में श्यसाम के जैसे अगर हम इसमें HCF की बात करें 6 और 8 में तो इनका HCF क्या होगा दो होगा क्या होगा दो इसका मतलब यह कि यह दोनों गारजियन है जिनका यह पुत्र है समझ में आया यानि इसमें क्या है इस दो से यह दोनों नंबर कटने चाहिए इस दो से यह दोनों नंबर कटने चाहिए और इसमें क्या होता है कि इन दोनों से यह कटना चाहिए दोनों में अंतर समझ में आ रहा की नहीं बताओ जल्दी सभी बोलो दोनों में अंतर समझ में आ रहा की नहीं अभी हम गड़ी किताबी ग्यान नहीं पड़ रहें अभी हम सिर्फ इसको समझ रहें बयौहारी गूरुप में बताओ आया समझ में की नहीं यह LCM है क्या है भाईया यह LCM है इसका मतलब यह है कि दिये गए इन दोनों नंबर से यह कटना चाहिए पूरी तरह completely divide होना चाहिए मतलब 6 से भी और 8 से भी लेकिन इसमें क्या होता है HCF में इसमें थोड़ा सा सीन अलग होता है यह क्या है इसमें यह होता है कि इस नंबर फे यह दोनों कटने चाहिए दोनों कटने चाहिए बाद समझ में आई ना समझ में सबको समझ में आई ना आई समको समझ में मौनिका सिंग का लएप मांस खतम हो गया बॉर्ड मांस सब को यह मतलब समझ में आया तो सभी बोलो यस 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 रोबिन कुमार राजबिसाल सपना वरसा ठीक है चलो तो अभी हम लोगोंने क्या सीखा अभी कोई नियम नहीं सीखा सिर्फ हम लोगोंने यह सीखा कि आखिर LCM होता क्या है dragons is claim or hcf में क्या आंतर हैं आप समझ गए नf लगा मतलब क्या होता है अभी मैंने बताया कि वह क्या होता है वह पापा हो वह उन्के सबसे पहले इक आसान नियम यह सीख लो कि कोई भी दो संख्या है जो आपस में अभाज हैं मतलब कोई भी दो संख्या जो आपस में अभाज है मतलब वो ऐसे अभाज हो अलग अलग या ना हो जैसे अगर हम ऐसे बात करें जैसे मालं लो 3 है और 2 है मतलब एक परकार से यह समझो इनके कोई common factor ना हो इनके कोई common factor ना हो तब इनका LCM क्या होता है जानतेयो इन में कोई नियम नहीं लगाया जाता है इनको देख करके उत्तर बताया जाता है कितना होगा आप जानते हो देखो समझ लो कुछ चीजें आपको सीखना है यहां पे कोई नियम अभी हम नहीं पढ़ा रहे हैं इस तरह कि कोई भी दो संख्याएं हो या दो स्या दिखों जिनके आपस में कोई कामन फैक्टर ना हो मतलब उभैनिष्ट गुड़न खंड क्या बोलते हैं उसे फैक्टर मि हो जाता बाबू ठीक है याद रखना तो इनका जो एल सीयम होगा इन दोनों का गुड़ा करके बनेगा छे आएगा कितना आएगा छे सबको समझ में आया इसी तरह से अगर दूसरा देखें मान लो हमने लिखा ग्यारा और तीन तो इनका जो एल सीयम होगा भाया वह ग्या देखो समझो दोनों संख्या जो भी है दो है या तीन है कितनी भी है उनमें कोई भी कामन फैक्टर नहीं होना चाहिए अगर कोई कामन फैक्टर नहीं है तो उनका एल सीयम निकालने के लिए उनका गुड़ा कर देते हैं बाकी और कुछ नहीं करते हैं बस सिंपल सा है सभी समझ गए ना चिराग बच्चा इतना ज्यादा ना भेज दो कि यहां भी उचाला हो जाया काहे को यह सब भेज रहे हो चलो एक और बताओ जैसे दो तीन साथ इसका LCM कोई बताएगा अभी हम किसी रूल पे नहीं चल रहे हैं अभी हम आपको ऐसा फंडा सिखा रहे हैं कि तुम बीना कुछ करे जान जाओ लेकिन हाँ जो इसकूल लाइफ में हैं ऐसा दिमाग ना लगाना वहाँ पे ने गुरु तो नियम से ही लगाओगे मतलब आठ तक हो फिलहाल दस में तो कहीं LCM आता नहीं हां सबको समझ में आया ना बरसा सिंग आप अपना कमेंट पर ध्यान दीजिए ठीक है चलिए समझ ये इनका LCM क्या होगा भया पहले देखो दो है तीन है फिर साथ है ये सभी आपस में क्य पर लोगे 42 आएगा यही क्या होगा उत्तर होगा यही क्या होगा अंसर होगा अच्छा ही बताओ ललकी वाली पनिया भी दिख रही कि नहीं भाई कुछ ज्यादा ही चमक है का मुझे लगता है चमक कुछ ज्यादा होती इस होजा से थोड़ा सा कम दिखता है का वैसे रेड जैसे मानलो चार पांच और तीन इसका LCM क्या होगा तीनों कोई बता दे मुहम्मद साकीब आप ही बता दीजिए चली बताइए इन तीनों का LCM क्या होगा इसमें कुछ नहीं करना है अगर उनके कामन फैक्टर नहीं है तो उनका गुड़न फल ही उनका क्या हो जाएगा LCM हो क्या होगा इस आतना ही याद रखना इससे ज्यादा कुछ नहीं याद करना है समझ गये न तो वस आप समझे गया हम जो कहना चαहते हैं लेकिन बाद ध्यान इस पूरा देखना बागू कभी बी जब भी पढाना डाइ का ने काय को होता तभी पढ़ो जिनको भी पढ़ना है रोज रात नो बजे से बाद में कलास यूटूब से हट जाएगी तो हमारी को जिम्मेदारी नहीं है लाइब सभी आओगे टाइम पे क्योंकि यहां पे थोड़ा एक उत्साह बढ़ता है कि बच्चे जादा जुड़े हैं यहां प देखो अब हम क्या करने वाले हैं यह तो आप समझ गए हाँ इनका अगर LCM की बात करें तो गुड़नफल होगा चार पंचे बीस त्याही साथ इसका उत्तर आएगा अगर इसमें हम HACF की बात करें हाइस्ट कामन फैक्टर तो वह वन होगा क्या होगा वन अब हम नियम पे चले है ठीक है रूल पर चलो सभी भाया रूल पर चलो अब दो और चार का LCM बताओ देखो यह उस तरह का कुईस्चन नहीं है आप को इतना छोटा का यह दे रहे हो इतना छोटा तो सब को आता है लेकिन जिनको मैत नहीं आती है उनके दिल पर हाथ रखके एक बार देखो धड़कन कितनी तेज हो जाती है अगर मैत का आता है तो और इतनी सरम लगती है कि किसी से पूछ भी नहीं पाते हैं तो उनके लिए पढ़ा रहा हूं जिन्होंने उमीदें छोड़ दिया मुझे मैत आएगी उनको आएगी खुश हो जाओ एकदम दिल से आएगी पक्का आएगी देखो चमझो कैसे करेंगे पता है सब सब्सक्राइब से हम लोग पहले वैसे कर लें तो जादा अच्छा रहेगा मारकर में थोड़ा इंक डाल दें और यह सिस्टम डिस्चार्ज हो गया कोई जायेगा नहीं सभी जितने भी साथी हमारे जुड़े है ना वह इस सेशन को लाइक करने तुरंत देर ना करें तुर लाइक करिए और दोस्तों में भी सेयर करिए आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं आप समझते चलिए थोड़ा आप समझे थोड़ा हम समझें बेतर होगा ठीक है तो मारकर में थोड़ी सी इंक भरते है तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके सेशन को लाइक कर दीजिए और फिर हम आगे बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम में दिख दो रहा है ना कोई चुपके वाला काम नहीं है कि मैं इधर साइड छुपा के खड़ा हूं लेके सब लोग देख लो चलो कि सपना कुमारी आ रा समझ में जिनके कमैंट आते हैं उनекст के आते हैं जिनके नहीं आते हैं उनके दही जमाय क्योंकि जो इतने तगड़ हैं यह लोग किसी और का कमेंट आने नहीं देते हैं इतना कमेंट करेंगे एक ही सिकेंड में ना पागल हो जाएगा अगला लिखे गाई नहीं हो कुछ चलो ठीक है आगे बढ़े फिर हम लोग तो हम कौन सा मेथेड करें आप यह बताओ अगर गुड़न खंड विधी चाहते हो तो बी लिख के कमेंट करो बी फार बाल और भाग विधी चाहते हो तो ए लिखो ए फार एपल आम आदमी और आत है ना सबेस ही तो होता है चलो मतलब सा मेथेड से किया जा भाई चलो देखो ठीक है कुछ भी करो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोनों नंबर के फैक्टर करेंगे अलग अलग फैक्टर करना मैंने पिछली कलास में बता दिया अगर आपने नहीं पढ़ा था तो आप पीछे की कलासों को देखो भाईया बाबू पीछे की कलासों को देखो सबसमझ में आएगा फैक्टर सबसे पहले करेंगे दो और चार का तो इसका फैक्टर होगा वन इंटू तू और इसका फैक्टर होगा वन इंटू तू इंटू यह क्या होता है गुडनखंड होता है जिनको यह भी नहीं आता वो पिछली कलासे देखें जो अभी तक पड़ाई गई है ठीक है मैंने गुड़नखंड बताया है इसमें क्या करते हैं भाई साहब इसमें जो नंबर दोनों में common होता है उसको घेरते हैं पहले गुल्ला बना देते हैं ठीक है देखो यह दोनों में common है बोलो हां बोलो हां common है अब क्या करोगी नीचे लिखोगे LCM of 2,4 अरे हिंदी वाले लिख्थो 2 और 4 का लासा इसको हिंदी में लासा बोलते हैं ला मतलब लगुत्तम सा मतलब समाप वरते इसलिए लासा बोलते हैं अब लासा का मतलब कुछ और लासा समझते हैं सब इसलिए मैं नहीं प् inglis को से चलो है तो जो कॉमन और उसमें से एक नंबर है जाएगा इसलिए क्या हो गया आपको ग्लाइन साथ हो ग्या और खंताय यह इन्सॉट क्यूंन नहीं हो गया क्योंकि इसका आज़िए डोसम्जों प्लूम में कॉमन था वह तो लिख दिया जाता है उसके बाद जो लाश्ट में बचता है यह कहता है भाई सबका साथ और सबका आगे का वर बोलेंगे लोग गाली देंगे जो बच जाएगा जिसका कोई भी साथी नहीं है अकेला साहत अनहासा उसको भी इसमें साथ में मिला लेते हैं और इनका गुड़ा कर देते हैं कि आपका वोड़ा क्या हुआ वाय जएक कोई संब्हसन हो रहा है ईसमें परिवार से इंटरी है वही जो हस्बेंड وाइप हैं उसमिज भी आज आप समझ गए न और जुँ अकेला है जिसके ना हस्बेंड है ना वाइफ है वह आ सकता जैसे यह यह अकेला था यह दोनों डबल थे इसलिए इसमें से एक आए समझ गए न आप समझ गए अब तो समझ गए न इनका मल्टिपल कर लो यह हो गया चार इस तरह से आपका अंसर हो गया चार से भाग करें तब भी पूरा-पूरा कट जाए, जीरो आए, सब को समझ में आई इतना, देखो भाई अगर आपको मेθ नहीं आती, तो कलास को पूरा देखना, मैं बार बार बोल रहा हूं कलास को पूरा देखना छोड़ के वीच में नहीं जाना अगर वास्तों में सीखना चाहते हो तब बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना और हां नहीं सीखना चाहते हो तो बहुत सारा चैनल यूटूब पे मिल जाएगा खुब खोज लो बिल्कुल दिल लगा के खोज लो यूटूब पे खुब सारा चैनल मिल जाएगा कोई 4 वीडियो डाला है कोई 40 वीडियो डाला है कोई 20 वीडियो डाला है पूरा कहीं नहीं मिलेगा क्योंकि तुम पढ़ोगे ही नहीं किसी का वीडियो 10 सिकंड देखोगे किसी का 2 मिनट देखोगे किसी का 4 मिनट देखोगे तो कुछ नहीं होने वाला किसी भी चैनल पे दे सब कुछ गिरी जारा यहां पर लग रहा है कुछ ज्यादा ही बढ़ गया है क्या बोलते हैं उसे गुरुत्वा करफण थोड़ा थोड़ा साइंस भी हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि मैं था बड़ा बोरिंग लगता है साइंस में मज़ा आएगी है ना बहुत सारी एक्जामपल मिलेंगे गाउदेश के आपको सिखाएंगे बस हम साइंस जल्दी ही सुरू करेंगे बिल्कुल स्टार्टिंग से स्रेजल जैसवाल जी आरा कुछ समझ में मोनिका सिंग चलो ठीक है अब हम कमेंट के लिए किसी को नहीं रोकेंगे कुछ भी भेजो गाली दोचाज इतना ठीक है हाँ मैंने भी सोचा है देखते हैं तुम लोग का कितनी हद तक जा सकते हो चलो कुछ भी भेजो चलो देखो दस और पंदरा कैल्सियम क्या होगा कोई बताएगा अब इसका मतलब यह नहीं कि बोल दिये तो तुम गाली देना शुरू कर दो हमारे और भी साथी कमेंट देख रहें तुमको भी ना कुछ बोले वलाग कर देंगे चुपस नीतेस बता दिये 30 आएगा बीबेग पाल सप राज ठीक है बहुत अच्छे देखो बच्चे इनका भी आप क्या करोगे तो बच्चा फैक्टर में वन सब में रहता है यह कैसा है ना यह गाओ कि क्या है बाबुजी है कोई भी प्रोगराम होता पारटी होती ज़रूर पहुंच जाते हैं परदान है ऐसा समझो ठीक है त उसके साथ साथ जो कॉमन नहीं है उसको भी लेंगे मतलब उकुल मिला के यह समझे लो तुमकी पंदरा और दस से कट जाए मतला दोनों से कट जाए वह संख्या में बतानी है लेकिन छोटी से छोटी संख्या छोटी से छोटी होनी चाहिए वह ऐसे देखो तो 150 भी कट है कि आटी यह डिस्टरब क्यों करता है राज-पटेल क्या करें तुम्हें बलक कर दें है कि इसको बोल रहा है मर जओ अव लड़ाई कर लो हां कर लोकर लो लाद बुसा ले लो दुचाड कर लो लेखो जो दोनों में common है पहले उसको देखते हैं उसके बाद से तो कोई मतलब नहीं होता इसमय कामन रहे या ना रहे रहे कहीं चला जाए इससे कोई मतलब नहीं क्योंकि कोई फर्क नहीं पढ़ता इस नमबर से तो अब दोनों में क्या common है यहां पर लिखो LCM of या फिर लासा 10 कामा 15 ठीक है तो भाया इनका common क्या है पांच है इसके अलावा बच क्या रहा है यहां पर एक नंबर बच रहा था कौन-कौन सा एक ठीट तो तीन बच रहा है तो पांच तीन पंदरा दुना तीस इसका क्या हो गया सबको समझ में आया उमीद करते हैं सभी LCM सीख गए है सीख गए ना भाया LCM सीख गए ना बाबू सभी कि नहीं सीख गए ना देखो यार बच्चे कम हो रहे मैं नहीं पढ़ाऊंगा जान लो जिनको नहीं पढ़ना तुम सभी चले जाओ पहले चलो निकल लो जल्दी से जि इस क्लास को सभी साथी लाइक करो देर ना करो चल दी करो भाई फटा फट देर ना करो और कुष्टन अब कुछ बढ़ने वाले हैं चलो बहुत मज़े ले रहे हो ना चलो बताओ अरे इको ऐसे लिख दो और तीस चलो इस कुष्टन का जबाब दो कितना आएगा इस सेशन को सभी लाइक करो भाई देर ना करो और चैनल को भी सब्सक्राइब करना नहीं भूलना आपकी भी कुछ जिम्मेदारिया हैं अगर आप उसे निभाते चलेंगे ना तो भीना कहे पूरा दिल से हम पढ़ाएंगे लेकिन अगर आप धोखा दोगे ना फिर वही अपनों ने दिया है धोखा गैरों से सिकायत क्या है ना तो फिर सिकायत की कोई बाती नहीं बचेगी वजा ही नहीं बचेगी तो हम कुछ कहेंगे इन जो भी मन करेगा हम भी कर लेंगे निते अंसू सोनू जीतेंद्र जर्दारी इनका नाम है और मैत कमजोर है जर्दारी साहब नाम तो बड़ा जोरदार है आपका फिर मैत कैसे कमजोर हो गई तो गड़बड है गुडन खंड विधी आप लोगों को बताया था कोई इसका उत्तर बताएगा कोई आंसर देगा भाईया देखो गुडन खंड विधी एक होती है एक होती है भाग विधी दोनों विधी से करेंगे यह दिखेगा क्या ठीक है देखो तो पहले हम यह नंबर ले लेंगे 48 जो भी यहाँ पर लिखा है कि पोटी चाहें जो पहले लिखो कोई फरक नहीं पड़ता है कि दोनों के करेंगे बुड़न खंड करेंगे दोनों के पिखो समझो में इनके प्रकर कैसे करोगे आप सब fällt आ वैनने बताया है देखो 2 दोना चार चार दूना आठ फिर आठ दूना 16 और 16 ती आड़ालिस यह होता है न सभी जानते हो न कोई इसका उत्तर बताया निसू बेगम आरा समझ में देखिए ठीक है मैं बताता हूं जाने दो दो दूना चार दूना आठ आठ दूना शोला और 16 ती आड़ालिस देखिए यह कैसे आता है पर यह साथियों थोड़ा सा ज्यादा बलर हो रहा है का क्लियर तो है ना इसक्रिन कुछ ज्यादा इसे आहीं पड़ गई मुझे लग रहा है इसमें 326 बता रहा कोई इसका अंसर ठीक है जो भी है वैसे इसका करोगे तो दो दूना चार नहीं यह ऐसा बनेगा ही नहीं दो से काट ओगे 21 आएगा तीन से काट ओगे साथ से तो त्याहिए छे सते 42 साथियों देखो यह गुड़ा करने पर 48 आना चाहिए इसका क्या है फैक्तर निकालना मैं ने पीछे की कलासों में बता दिया है दो दूना चार दूना आठ दूना सोला तिया अरतालिस ठीक है तो दोनों में जो कॉमन है पहले उसे करेंगे जोनों में कॉमन है मतलब एक ब कि अगर हम देखें तो इसमें बहुत से यसे नमबर है जो बेचारे अकेले सिंगल सिंगल में है मतलत दोनों में नहीं है ऐना ऐसा जैसे इसमें देखो यह दो बचरा है इसको भी क्या करेंगे इसमें लाके गुड़ा के रूप में लिख लेंगे एक दो ये भी बच रहा था ये भी बच रहा था और एक साथ बच रहा था तब का करोगे आपस में गुड़ा करोगे तो कर लो ना रोका किफने है दो तियाई छे दूना बारा दूना चौबिस दूना अड़तालिस अड़तालिस का साथ में गुड़ा कर लो अड़तालिस का स प्राइब आएगा राज बर्मारा समझ में रितिक सिंह आएगा ना कोई किसी को डाउट रहान से देखो समझो आगे तो ये क्या था LCM निकालने का गुड़नखंड विधी था जो आप लोगों ने सीखा कैसे मैंने क्या क्या किया हेक्टर किया इनके गुड़नखंड किये दोनों नंबर के जो कॉमन था उनको एक ही बार लिखा उसके बाद जो जो बच रहा था किसी में कॉमन नहीं था जिनके जोड़े नहीं बन रहे थे उनको भी लिख लिया जाता इसी तरह से आप इसमें HCF भी फाइंड कर सकते हो HCF वो होता है मतलब इसका मतलब होता है हाईएस्ट कामन फैक्टर तो जो दोनों में कॉमन है सिर्फ वह ही HCF होगा बागी कुछ नहीं होगा तो HCF में क्या होगा बाई साहब HCF में होगा बाबू एक तो दो का और एक तीन का मतलब फाइनल में छे HCF 6 आएगा कितना आएगा 6 आएगा सबको समझ में आया ना जितने भी हमारे नए साथी जुड़े हैं अगर आप यूटूब पे देख पा रहें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जल्दी से कर लें देर ना करें जिससे कि वो आराम से पढ़ पाए प्यार से चलिए अगले प्रस्ण की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग आप सीख रहें LCM 85 और 9090 इसका क्या होगा बहिए बताओ यह थोड़ा पैन में सही कर लेता हूँ 85 और 90 का बताओ क्या होगा चलो बताओ सभी बताओ चल्दी करो कितना आएगा संजय कोशिश करू नहीं यार सभी कितना आएगा 85 और 90 का कितना आएगा देखिए जैसे हम गुड़नखंड विदी से कर रहें इसी तरह से हम भाग विदी से भी करेंगे लेकिन सबसे पहले हम एक एक कम्पलीट करेंगे मतलब यह नहीं कि इसमें भी टांग अड़ा दे उसमें भी अड़ा दे और हो ना कोई नहीं एक विदी आप सभी अच्छे से सीख जाओगे तब हम दूसरे पर चलेंगे उसके पहले नहीं बाद में वीडियो नहीं रहेगा जो लाइब में देख लें देख लें जो बाद वाले है ना बाद में वीडियो रहेगा नहीं यूटूब पे देखोगे क्या बाद में नहीं रहेगा 85 और 9090 देखो इनके क्या करेंगे पहले फैक्टर करेंगे क्या करेंगे गुड़नखंड करेंगे तो साथियों अगर हम 85 के फैक्टर करेंगे आपको पता है पहले यह 5 से ही कटेगा फिर 17 से कटेगा क्यों भाई ठीक है इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं न क्योंकि हमें मालूम है जब हम यहां 85 के फैक्टर करेंगे पचासी के यह दो से तीन से तो कटेगा ही नहीं और अगर इसका देखें तो इसके तबाई बड़ी लंबी कहानी है दो से कटेगा फिर से तीन से कटेगा दो त्याइए छे तरीक अठारा अठारा पंचे नब्बे इस तरह से अगर हम इसके लसी एम की बात करें देखिए कोई 1444 बता रहा है ठीक है बच्चे जो भी है लसी यम आफ 85 कमा 9090 एकल जो दोनों में कॉमन है जैसे फाइब नंबर क्या है दोनों में कॉमन है तो सबसे पहले हम इसको यहाँ पर नोट करेंगे यह फाइब उसके बाद चुकि हमें लिखना लसी यम है अब दोनों में जो कॉमन नहीं है जो भी बच रहा है सब को लिख सतरा बच था इसको ले लिया फिर यह दो ले लिया आगे दिखरा था कोई नहीं है यहाँ पर टीन अवर है थाना सको भी ले लिया सब कर बड़ा कर सत्के नब्ब्डग क करना है बच्चा 17 में यह तो तुम करी के लूगे तब को मालूम है 1750 कितना होता है 17 गामगा 170 होता है 17 dipping होता है ना तो बच्चा 130 यह तुमार कुए हो गया बाफु और ए्यकरी सुनना हो गया यह अंसर हो गया फंदरह सो तीस कितना आया 1530 आया चिराग बच्चा तुमारा 1440 कई से आ रहा है संजय कुमार यादो इनका आ रहा है ठीक है और कोई किसी का आया सीतल चोधरी ठीक है कोशिस आप लोग कर रहे हैं अच्छी बात है चुकि हम लोग सीख रहे हैं बेसिक गड़ी जिनको मैं थाती है उनकी इस कोई जगह नहीं उनको इसमें जूड़ना ही नहीं है वह कंपटीशन वाली कलास देखें पीवी आरे स्टेडी चैनल नंबर दो पर आपकी चल रही है इस तसलिए उसमें फ्री कलासे बहुत कम चलती हैं कुकि कंपटीशन में बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है बच्चे हो गया अब आपका तीसरा एक और कुजिश्चन हम देंगे सबसे पहले आप लोग जबाब दोगे 112 और 180 कांसर कितना आएगा चंदन कुमार बताइए जबाब दीजिये वाई चलो जल्दी करो बताइए नहीं नहीं मार के नहीं भगाएंगे जिनको आती है वो भी इसी में रहे है वो तो आप लोगों की प्यार महब्बत है आती है फिर भी देख रहे तो चलो अच्छी बात चलो राज पतेल बेटा तुम कमेंट के लिए ही आते हो। तुम्हारी आत्म यही हिसा हही है कि मेरा कमेंट आये तुम पढ़ने नहीं आते हो यह इसका नहीं स्बस्सक्राइब और बत पाज अच्छे बहुत अच्छे अजी तेमेरेक ब्रूसिथ किया बाकी यह में הנ करे जा रहे हैं उत्तर नहीं बता रहे हैं रादे स्याम जी बहुत बहुत थेंक्यू आपको चलो देखो बाई समझो यह 112 जिसमें स्याही भरनेस पता नहीं कहां चली जा रही है कानी कौन सी बीमारी हो गई है कि यह पतलब चल नहीं रहा है और 180 यह अब निकला पचला जम गया था आगए देखिए इसका क्या करेंगे एक एक का फैक्टर करेंगे जैसे इसका दो पूड़ा फिर क्या होगा दो हमें पता है इसका फैक्टर ऐसे करते ना भया जैसे 112 हो गया दो से काटा सबस्क्राइब करेंगे यह क्या होता उत्यवल पोलते हैं तो से कटा इना इसके बाद एक सेबन था मैंने लिख दिया इसी तरह से चलिए अब समझेए समझते हैं ठीक है तो मित्रों अब क्या करते हैं इसमें इतना करने के बाद हम लोग एक काम वो करते हैं कि इसका जो भी सभी में common है दोनों में उनको पहले underground करते हैं मतलब घेरते हैं यह दोनों में common है ठीक है और कोई नंबर दोनों में common है नहीं अब नीचे लिखेंगे लसी माफ कि वान वन टू कामा वन एट्टी इक्वल कितना आएगा भाया लिख लो फटा फट्टे को बहुत ही प्यार से पढ़ना बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करना है जल्दी करना है जल्दबाजी नहीं यह दो ठीक है एक दो इसमें दूसरे वाले का common का इसके बाद क्या करते हैं जो सब में common नहीं है उन सब को सामिल कर लेते हैं सियम तो यह क्या है गुरुद्वारा का बंडारा सबको मिलता है देखो समझो पहले जितने डिजिट common थे दोनों में उनको लिया गया अच्छा कुछ लोग सोच रहे होंगे फिर यह common करने से फायदा क्या होता है आखिर जब बाद में जो बचता है सबको लिख दिया जात है क्योंकि अगर हमने जोड़ा बना बना के लिखा यह एक एक ही दो यहां पर आया वैसे गिने तो एक दो तीन चार इनकी संख्या चार है जैसे उस दिन बताया था कि अगर कोई मीटिंग हो रही है उसमें यह कंडीशन है कि भईया मिया भीवी यानि वाइप में से दोनों में से एक ही लोग को सामिल होना है दोनों आ जाएंगे तो खत्रा हो जाएगा और जो सिंगल है बेचार हमारे जैसे हो आएंगे आराम से तो जो डबल है उनमें से सिर्फ एक ही आएंगे अगर दोनों आ गए तो गड़बड इस वज़आ से इनको क्या करते हैं कि पॉमन ल रहा है कि अभी तो उधर लंबा दीख रहा है कि एक तीन और बच रहा है और एक पांच बचरा था अब क्या करेंगे सब का गुड़ा कर लो आख़ा गया है इतना सब को बहुत बड़ी熾दान्य कतना हो गया कि इसको सात्री किस कि और यह कितना हो गया पंध्रालो दो हमने इसको थीन पार्ट में कर लिया क्योंकि बहुत बड़ा हो जा रहा था बहुत बड़ा हो जा रहा था अब इसका फिर से गुड़ा कर लो फाइनल में 16 एक सोला हासिला एक सोला दुना बद तीस एक ताय तीस और यह पंदरा भाई यह तो सब करो नयार कल्कुलेशन अब यह भी मैं करके बताऊं फाइनली डारेक्ट लिख दूँ यह को छोटा चोटा पार्ट में करते हैं हमने क्या किया यह बहुत बड़ा दिख रहा था लंबा चो 336 आ गया ERेसमें गुड़ा कर दो हो गया अ क्यों में महएना को छककद के फंदरा चकतक नबुए हासिल किणा जिरो यह कौन सी गड़ी थे वह यह से लिखा जाता है रिखेजीर वह लिखत और rivalry में 45 4500 पांच पचास चार सिए हाश हासिल आया किटना किसना पांच और पं पपाई पढ़ेंगे 3040 न पढ़ेंगे चलो पटा जिराग बताई जबाब दीजे राज बरमा प्रयंका सिंग रभी संकार रोबिन मोहिनी गुट्टू सरोज पुझमा ठीक है ट्राइब करो फटा-फट सभी ट्राइब कर अगर इसमें अच्छी सीफ की बात करते तो कितना आता बताओ जो भी मैंने किया इतना आता राज बर्मा अतुल कुमार ठीक है बहुत अच्छे बेरे गुट पांच लाख लिखा है क्या लिखा है पांच लाख ये सब तो बहुत ही छोटा-छोटा मतलब है टॉपिक एक परकार सही से तो हर कोई जानता है लेकिन फिर भी कुछ लोगों को रियल में समस्या इस वज़ा हैं और हर दिन नए जुड़ते हैं क्योंकि इंडिया में 20% लोगों को नमयत में कुछ नहीं आता है 20% लोगों को मतलब बढ़ित में कुछ मालूम पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो बस नंबर नीचे चल रहा है डंडा ना करो एकदम से देखो नंबर पे कांटेक्ट करना दिन में 12-18 वाले जो रंडा कर रहें उनको होल्ड कर दो 5-5 मिनट होल्ड कर दो साथियों जैसे अभी तक आपने पढ़ा गुड़नखंड विधी उसमें क्या करते हैं गुड़नखंड विधी में दोनों नंबर के ऐसे फैक्टर आलाग अलग करते थे यह बारा और अठार तो दूना चार ऐसे वह बनेगा नहीं दो त्याइं इच्छा त्रीक अठारा ऐसे करते थे आप सभी पढ़े हो पढ़े हो ना समझो फिर तो अब ऐसे हमें नहीं करना है अब हमें काम करना है कि जो भी नंबर का लसी एम फाइंड करना उन दोनों को इस हराई के अंदर लि हो जाएं पहले तो यही कोसिस करनी है और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर हम एक एक नंबर टार्गेट करके कमपलिटली डिवाइट करेंगे तो आप लोग मुझे यह बताओ सभी बच्चे कि कौन सी ऐसी गिंती है छोटी से छोटी जिससे यह दोनों कट जाएंगे यह मै 36 हो जाएगा बस हो गया कि अगर देना है तो इसके अलसी हो गया देखके बता दो मैं तरीका बता दूँ ट्रिक बता दूँ जुगार बता दूँ लेकिन यह कमपटीशन में आएगा नहीं करने को बड़े-बड़े कुश्चन करोगे उसमें यह चोटा सा इतना बड़ा प फिनका कमेंट आ रहे तो बाबू यह 2 3 12 और यह दो नमाट,-ठारा और ixaन क्या कोई ऐसी संग्या है जिस्से दोनों कट जाएं यह को और हम ठीक ही यह थ Memo इसी बात नहीं एक तो अब वो दो तरीका ठीक है किसे काटेंगे वो गिंती है तीन तो तीन दून अच्छा तीन तरीका नौ लेकिन भाया अब यह दोनों अलग-अलग समुदाय के हो गए अब इनमें बनना नहीं है किसी तरह कोई कर लिया ना तो बड़ा हंगामा हो जाता है यह अब दोनों ऐसा मैं क्यूं बता रहा हूं कि इस समय महाल ऐसा बनाया गया इस देश में कि लोग इसको बहुत जल्दी समझ जाते हैं पहले जब हम लोग पढ़ते थे ना तो किसी को पता ही नहीं होता था भलाने कौन से जाती के हैं माहिटर का नाम क्या है हम लोग गुरुजी का नाम तक नहीं जानते थे आज तो लोग नाम धरम संपरदाय समुदाय पता नहीं क्या-क्या पहले से खोजते हैं तब पढ़ते हैं पढ़ना है नहीं बात वो सब करो खतम चलो आगे बढ़ें अब यह किस से कटेगा यह दोनों सब अलगला गिंती से कटेंगे तो अब इनको तीन से भी कटेगा दो से भी कटेगा तो पहले हम तीनी से काट लेते हैं एक चीज देखना अगर यह तीन से दो कंप्लिटरी डिवाइड नहीं होगा तो इसको बिल्कुल टच नहीं करेंगे इसको ऐसे ही लिख देंगे बस कुछ नहीं करेंगे ऐसे लिख देंगे और यह तीन एक कम तीन कितना तो तुम लोग जानी रहे हो इसमें किसी को कोई परिसानी हो तो बताओ रोहित कुमार कुछ समझ में आ रहा की नहीं आ रहा ना बच्छा चलो देखो उसके बाद दो से काड़ लुग अब यह दो अकेले बचा मिला के वण हो जाना चाहिए बस हो गया सारा मैटर मिल गया जो मिलना था अब यहां पे क्या लिखोगी यहां पिलिखोगे ल्सीम बराबर जो जो आए है देखो दो फिर तीन फिर तीन और फि तो यह होता है भाग विधी करने का तरीका हम पढ़ारें बिल्कुल जीरो लेबल से तो जो लोग इस उमीद में हैं कि मैं बहुत लंबा चोड़ा सवाल दूंगा अभी ना तो मैं ऐसा नहीं करने वाला हूं हमारी कोसिस यह है कि जो बच्चे उमीद छोड़ चुके हैं गड़ित से जिनको मैंत में नहीं कुछ आता है उनके लिए हम कलास चलाते हैं यह कंपटिशन वालों की कलास इसी चैनल पे प्लेइलिस्ट में उपलब्ध है और पीवी आरे स्टड़ी एप में उपलब्ध है ठी लो तो यह आप लिख लो और हां एक चीज इसमें आपको और भी बता दूंए क्या नहीं बताओंगो ज्यादा बता दूंगा तो फिर तुम लोग करोगे क्या जाने दू चलो अगला कुश्चन में चलो देखिए आपको आना सब कुछ चाहिए और जो बिल्कुल बिंदास एक दम टेंसन फ्री होके आएंगे ना फिर वही सीख पाएंगे जिनको जल्दी है ना बच्चा निकल लो जल्दी जिनको थी ना वो चले गए मैंने ट्रक में देखा था पीछे लिखा था तो मुझे समझ में आया कि भाई दीरे दीरे चलो उसमें लिखा था जिसको इंडा किये रहो बस जल्दी जल्दी गपर गपर बोले जाएं और तुम कुछ समझो लिखो या ना लिखो बस यह लगे कि हां आज तो दस मिनट में पचीस सवाल कर लिए हैं तीनट हो क्या बाद में पता चले पचीस में से तुयोट नहीं आ रहा है तो फिर ऐसी पढ़ा कि देखो यह कोई बताएगा इसका अंसर क्या जो बड़े एक्सपर्ट हैं चल दी जबाब दे नीरज कुमार असोक बताओ भी बताओ कितना आएगा देखो सिंपल है ऐसे आपको पहले यह बनाना है मतलब हराई बनाना जिसे हम बोलते हैं धियाती भासा में 18 और 24 यहां प और यह गदों जिनको यह फैक्टर वक्टर नहीं आ रहा ना यह कलाफ नंबर तेईस है आज जाके कलाफ नंबर पहली दुफित तीफिरी चवथी देखो है जिनको यह भी नहीं हारा कि यह कय से हो रहा है कि यह सब कौन सा ज्यान लगए वह जाके उसको देखे हैं क्योंकि हमारे यहां बिल्कुल जड़ बुद्धी वाले बच्चे होते हैं उनको बहुत अच्छी बुद्धी वाले बना देते हैं समझ रहना बिल्कुल कभी अपने आपको छोटा मत समझना नहीं बहुत महान हो आप चलो अब दो से यह कभी कटेगा ही नहीं नो इसको ऐसे लिख लेंगे अब दो चंग बारा जब तक दो से कटेगा तब तक इसको काटो अब अब मैं दूसरा थोड़ा सा फंड़ा बदल देता हूं उसमें मैंने अलगतर लगाया था दोनों बेसिक है दोनों सही है जब तक दो से क बार लग गया चलो देखो अब यह तीन से कट जाएगा तीन तरी कर नो तीन एक कम तीन अबन दो जा तुँ अब भाई रुको एक आधा मिनट चलो कुछ आत्मा को सांती मिली अभी नहीं एक मिनट रुक जो भाई चार्ज नहीं है चला रहा है चलो ठीक है हो गया तो अब यहां पर क्या लिखोगे LCM बराबर LCM बराबर दो गुड़ा दो गुड़ा दो तीन बार था और गुड़ा तीन दो दुना चार दुना आठ तरीक चौवविस गलत है आ रही है तो फिर कहां गलत हुआ अच्छा अभी तो दादा बचे ही है नीचे यह तीन एकम तीन यहां पर नीचे वण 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 आ जाना चाहिए इस बात कब इसे ध्यान देना तो भाईया यह है दो दुना चार दुना आठ तरीक चौवविस दियां आरे चौविस दियां कितना होगा तिन चोग बारा तिन चोग बारा असिल एक तीन दुना चाहे एक साथ बार तर लेको भाईया एल सीम का मतलब यह होता बाभू कि वह छोटी से चोटी संख्या जिसमें जिसमें तुम दोनों से भाग करो बारी-बारी तो पूरा पूरा कट जाए तो समझते चलो हम बहुत ह तुमको पढ़ना है नहीं जानते होगी जो लोग थोड़ा एजट होंगे अगर 18 साल से उपर है बीस भाई तो जानते होंगे पहले हम लोग निमंतर्ड जाते थे जिसे करते नहुता तो वहां पाद में भीठाते थे खिला आते थे न पूरी सब्जी आती न तो कहते हैं रहे पहले पूरा प्लान से मतलब है कि वही क्या क्या है बताओ उसी इसाब से रखा जाया अगर ना हो तो थोड़ा इसी को ज्यादा भरे अगर आगे और भी आईटम है तो थोड़ा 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 वैसे यह है इनको जो पढ़ा रहे उसमें नहीं मजा रही अब समीकरन प पढ़ा दो हां बहुत कुछ पढ़ाना है सब कुछ लाके तुमरी खोपड़ी पटक नहीं कट्थ है दबा जाओ लेकिए पता नहीं कहां से आजाते हैं तो 37 42 कि इसका बताओ तुमको आता है न मिस्टर कहां गये क्या नाम था इनका मैं इनको डूंड़ने वाला हूं पता आने लगो कि बताओ तुर्गेश जी बोलो हो की नहीं है चल बसे अच्छा तुमको भी जल्दी थी जिनको जल्दी होती हो चले जाते हैं तो इनका क्या करोगे कोई बताएगा LCM समझा इनको भी ऐसे बनाएंगे एक लाइन खीचेंगे दोनों नमबर यहां पर लिखेंग 3042 आप इनका वैक्तर करेंगे एक एक नमबर से बारी बारी और उसके बाद फिर क्या करेंगे थे करने के बाद आगे बढ़ेंगे रही तुम कह आं से आी चलो तो से काटोगे इसको 8 आएगा फिर 2 से काटे दो दूना चार दोैक म्च से काट Messi को कौई हारा नहीं ने बच्चा तुम बहुत ज्यादा मू बना रहा ह है हो गया समझ में है सबको इसका LCM क्या होगा तो चाचा इधर देखो LCM बराबर दो दो मतलब दो बार क्या है अरे उधर जगा नहीं इसलिए हम ऐसे लिख रहे हैं तुम इसको सीधा-फीधा लिख ले ना एक इन में ठीक है दो दुना चार तीयां बारा तीयां 36 36 का साथ से गुड़ा करोगे बच्चा तो साच्छंग 42 और सात्रीक 21 यकाइस चार पाचीस 252 आएगा मतलब समझ रहे हो ना ददा लोग देखो बताया नहीं था कौनों अंसर गलत है अब कुमार कहां थे गुरुदेव अभी तक तुम हां कहां थे तुम अभी तक चलो देख लेते हैं कहरें गलत है तो एक बार तो से कटा अठारा आ ठीक है दो से कटा यह नौ आ गया कि तीन से काटा साथ तीन दो दुना चार तीयां बारत यहीं 36 साथ चंग 42 सात्रिक 21 21 24 25 ठीक है बच्चा देखो तुम्हें अभी सीखने की जरूरत है लल्लू लाल अभी पढ़ लो ठीक है अभी पढ़ लो तब ठीक होगा चलो यह हो गया लिखलो स्क्रीन साथ ले लो भई रानी सैनी जी बिल्कुल सही है बिल्कुल बेरी गुड करेक ठीक दम सही है और ठीक ठाक होना सभी हम चलो तुछ अबावनाया है ठीक है अच्छा है चलो फिर इसको मिटाते हैं आप देखो मैं यही फिर करूं क्या आठ वार इसमें और क्या पढ़ाना था टाइम अभी काफी है न यह हो गया आपका एलसीम हो गया गुडनखंड विधी हो गया भाग विधी हो गया बड़े बड़े नंबर कभी कर लोगे कि नहीं इस तरह से फैक्टर करके बोलो पहले यह बताव सभी सीख गये जल्दी से बोलो यास और हाँ यह कलास को पहले लाइक करो सभी लोग जितने लोगों मैं ऐसे कुछ ज़्यादा देते हैं तो मुझे पसंद नहीं है चलो और जितने भी हमारे नए साथी हैं हमारे नए महमान है यार है मित्र है सखा है जो भी आप समझो वो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे तूरं देर नहीं चलो जल्दी करो भया उसके बाद फिर हम आगे कुछ और टॉपिक पर चर्चा करते हैं है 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 मैंने नहीं पढ़ाया अब ही मैंने एचसी अफ नहीं पढ़ाया तो ठीक है वह भी बताऊंगा लेकिन पहले आप लोग लाइक कर दो तब चलो हट जा अब तुम हट जा तुम्हारा काम खतम है जरूरत है अब यहीं आएंगे सिर्फ छे लोगों ने किया बस बाकी लोग अभी तमासा देख रहे जल्दी से सभी लाइक करो फटफट और चैनल सब्सक्राइब करो तब ही आगे कुछ होने वाला है इसमें तुम्हारा सकून मिलेगा तो फिर किसी के दिल को सकून अगर दे सको तो दे दो अच्छी बात है गरीब आदमी है चलो तो ऐसे कहां कुछ मिल रहा है इस लाइप में देखो इधर अब हम क्या करेंगे है कुश्चन है च्छे बारा है इसके बारे में पीछे में कई कलास में डिस्क्रा आग विदी करेंगे बच्चा गुडंखंड विदी तो पुराना जमाना हो गया कर लिए आग विदी से करेंगे ठीक है तो देखो आप तरीका सीखलो सारा बागी करना या ना करना उससे कोई मतलब नहीं है चलो देखो समझो बच्चा जिनका HCF करना होता है ना उनसे क्या करते हैं दोनों का ऐसे भाग करते हैं इसमें दो गिंती है जो बड़ी गिंती होती उसको इसके कोठरी के अंदर लिखते हैं और जो छुटकी होती ना उसको दरवज्जा के बाहर बस और इसको भाग करते हैं ये 6 दूना 12 ये एक बात और सुनो इसको साइड में नहीं करना यह मुख्य है ऐसा नहीं कि यह रफ वाला काम है इसको बगल में कर दो उत्तर इधर लिख दोगे नहीं ऐसा नहीं करना बच्चा यहां पर क्या लिखोगे HCF इक्वल क्या 6 कुछ लोग सोच रहे होंगे छुटका हुआ HCF हो गया दो नहीं HCF का मतलब होता highest common factor वो बड़े से बड़ा फैक्टर वो बड़े से बड़ा गुड़नखंड जिससे दी गई दोनों संख्या है या फिर जितनी भी संख्या का निकालना है सब्सक्राइब हो जाएं उसको क्या बोलते हैं बाबु HCF बोलते हैं तो HCF कितना हो गया 6 अच्छा इक बात बताओ अगर इसमें एक ठी और आजाए छुटका हुआ आजाए भाई देखो यह मानलो भाईया भावी है आपके अब उसमें एक नया प्रोड़क्त लांच कर द लोगों को कुछ जाद है समझ में आएगा अब इनका HCF कितना आएगा कि कोई नई बात तो है नहीं ना मैंने कुछ गलत कहा सही बात है होता ही ऐसा चलो बताओ क्या आएगा अब इनका HCF क्या आएगा कि देखो मैं ऐसा इसलिए बता रहा हूं कि आप इसी में सब सीख जाओ इनका करने का तरीका जो है वही रहेगा लेकिन थोड़ा साल अलग हो जाएंग वह कैसे पता है इस तरह से चाहे जितनी संख्या हो जाएंग तो बच्चा इसमें क्या करोगे कोई भी दो गिंती ले लो तो हम 6 और 2 को लेंगे 6 में 2 से भाग करेंगे ठीक है समझ रहो ना उसके बाद यह 2 तियाई 6 यह कट गया हो गया 0 तो आप कहोगे कि क्या यह HCF यहीं आ गया नहीं अभी confirm नहीं कि HCF 2 है कि नहीं अब फिर क्या करेंगे कि जिससे लाश्ट टाइम यह कटा जैसे दो से कंप्लेटली डिवाइड हुआ है तो बच्चा दूसरा वाला गिंती लोगे है ठीक है कि जो एक छूटा था और इस से जिससे यह कटा था लाश्ट टाइम में उससे भाग करोगे 12 यह भी पूरा-पूरा कट गया ना है तो है एक सीफ कितना हो गया यहीं लिखोंगे नीचे लिख लोगे दो कुछ लोग सोच रहे होंगे यह तो बड़ा हलुआ एकदम आसान है दादा एकदम मज़ा हा रही है कुछ अलग तरह कभी इसमें होता है उसमें इतना मज़ा नहीं आती है जैसे आप देखो कहानी क्या होती समझो अब समझो जिनको भी घड़ित सीखना है पूरा क्लास देखो प्यारत से यह बूलट वाली छोरी का गाना दीजिये देखो एक छी नलायक पता नहीं कहां से आ गया यारामखोर मैं इसको क्या बता हूं कि यह सब पढ़ रहें इनको बूलट वाली छोरी याद आ रही बच्चा पढ़ाई कर लो नहीं तो ना बूलट ही मिलेगी ना छोरी मिलेगी हां कि समाज रहो ना कुछ ना मिलेगा जलो देखो इधर समझो आप कुछ हम आपको इसमें नया बताने वाले हैं वो नया क्या है वो भी समझो आप सीखरे हो भाग विदी से सी अपना इसको पोचना पड़ता है बिगोना पड़ता है सुखाना पड़ता है कि देखो यहां पर जैसे अगर हम आपसे बोले हैं कि भाईया हो बाबू हो इनका सीख ऐसे करो तीन का पंदरा का और आठ का इनका सीख करो तब देखो कईसे कहानी होती है ऐसे होगा इने फिर करके देखो कि चलो करो कि इतना आएगा है पताओ कितना है इनका itself कितना यगा भाग विडिशेह करना है पिर उत्तर नहीं बताना तरीका भी करके दिखाना है कोई बताएगा इनका उत्तर तो वान आया गा लेकिन कैसे आیगा पूरा कहानी क्या समझो कोई भी दो गिंति लेलो छोटी छोटी मानलो बने ले लिया आठ और तीन भाई ये भीगा है अभी अभी देख रहो बहरा एकदम कि अधाउं ले कि देखो समझो छोटी छोटी दोनों गिंती लेलो बच्चा उनको भाग करो तीन से भाग किया तो तीन दूना छे कठाने पा गया दो ना इसके बाद क्या करते हैं जानते हो कि नहीं तुम जानते हो ये अलग हो गया इसमें सेसपल बच रहा है आप क्या करोगे अब जो सेसपल आ रहा है वो भागफल बन जाएगा ऐसे इसकी एक नई व्रिद्धी हो जाएगी ये भागफल हो जाएगा और ही बच्चा भाजक भाज बन जाएगा क्या बन जाएगा भाज बन जाएगा ये डिवाईजर बन जाएगा अभ इसमें भाज करेंगे तो दो, एक गब दो गटाने पर किता आयेगा भईये साहभ, ये कायेगा पाबु अब भी ये 0 नहीं हुआ, पूरी तरह भी नहीं कटा तो क्या करोगे, अब ये 1 भाजयक बन जाएगा और ये वाला 2 क्या बन जाएगा भाज बन जाएगा, डिवीडियन्ड बन जाएगा डिवीडियन बोलते हैं ना वन टू जार टू देखो यहां पर जीरो आया फाइनल में और इसका जीरो लाना ही टारगेट जीरो आगया मतलब काम खतम समझ रहे हो ना तो लाइस्ट टाइम किस से डिवाइड हुआ यह बताओ अब को दिखरा लाइस्ट टाइम ओन से डिवाइड हुआ है तो अब वन हो सकता है लेकिन अभी कंफर्म नहीं है कंफर्म तब होगा जब यह वन इस पर भी बिजय हासिल कर ले 15 पर तो वन वन जा वन घटालो जीरो आया उपर से पांच उतारो वन पंच फाइब जब फाइब यानि कंफलीटली सब को हरा दिया यह वन से सब कट गए तो कितना आगए वन सब्सक्राइब होगा नीचे आप लिख सकते हो सब्सक्राइब बराबर वन इसका निकालने का एक और भी तरीका था मैं बहुत पहले वाली कलास में बताया हूं बच्चा अगर तुम यहाँ पर देखो इन तीनों नमबर को तो यह अलग-अलग समुदाय अलग-अलग धरम के लग रहे न अब करोगे संख्याओं कभी धरम होता का मैं समझाया था तो बताया था कैसे होता है क्यों होता है याद करने के लिए आपको न यह संख्याएं भी है इसमें भाज्य संख्या भी है अभाज्य संख्या भी है देखो तीन और पंदरा विसम है आठ एक संख्या है 15 और 8 बाजे संख्या है दीन एक अभाजे संख्या जब कही ऐसी कंबनेशन बनती है निकालना थी यह 105 या वह द्हाना आता है कि यह Champa ञाले का अब गा रहाएंग"- पोलो इसका है यह इब क्या आएगा वन ही आएगा वन ही का मतलब वन आएगा इसका भी वन आएगा करके देखो अब ऐसा कुश्चन ना बताएं कंफ्यूज हो जाएंगी तो क्या करेंगे ने के लिए फिर हम पढ़ाएं प्रिंकी जी पताएं आप क्या चाहती है कि हम पढ़ाएंगी ना फिर कंफ्यूज नहीं होंगी कि समझिए दिमाग का यूज करिए बचा के मत रखिए भाई ये सुभास कुंटाल को बलाग कर दो पर्मानेंटली टेकनिकल टीम मिस्टर एडिटर इनको पर्मानेंटली बलाग कर दो अभी एकदम डंडा कर दिया ती कर दिये इनको एकदम बलाग कर दो अभी ये गए चलो देखो इधर एक इसी तरह से और भी कर लो जैसे अगर मान लो मैंने लिखा 11 20 और 33 इनका HCF कितना आएगा? इनका HCF कितना आएगा बताओ बोलो फटा फट कितना आएगा इनका HCF? मैंने खुद बुला कर दिया ठीक है चलो वो ही बताएगा इसका HCF कितना आएगा? रभी संकर माइनस में क्यों लिखा जाता है? अरे गदे माइनस में कहीं उत्तर मैंने ने लिखा था? वो तो घटा आया था माइनस में थोड़ी लिखा था माइनस में नहीं लिखा था देखो इधर, समझो इसमें पहले दोनों छोटी संख्याओं को पकड़ो फॉकस कर जकड़ के तो दोनों छोटकी है एक ट्वंटी है एक 11 है 11 का इसमें भाग करो इसके बाद क्या करोगे इसके बाद 9 क्या हो जाएगा आपका भाजक और उपर जिससे पहले आपने भाग किया था वो इसके अंदर आ जाएगा यह तरीका होता है तो नाइन बंजा नाइन यह घटाओं के कितना आएगा दो अब यह फिर भाजक बन जाएगा और यह क्या हो जाएगा भाज्य हो जाएगा लेकिन नीचे जगा नहीं इसलिए मैं यहां करूँगा आप सुद्धो से भाग किसमें होगा नौ में तुद्धो चुका आट गटाओंगे आएगा एक अभी यह जीरो नहीं आ रहा है और इसकी भी जीद है जब तक यह जीरो ना आ जाए तब तक मान सतम इसका हो गई लेकिन अभी यह अंसर नहीं आया वन अंसर तब आएगा जब वन से एक तीसरी जो संख्या वो भी पूरी-पूरी कट जाए इसको भी भाग करो वन से 33 को तो वन वन जा वन घटा लो कितना आया दो ओपर से क्यों से मंदा वन कहें ले जाएंगे दिमाग उमाग नहीं काम कर रहे का हां हम डारेक्ट तीन बार न ले जाए एं दिजिए जीरो आया उपर से थ्री उतारा रहा वन ठीज़ा थी ठीक है यानि 33 भी completely divide हो गया ओके अब देखो क्या करोगे अब लिखोगे hcf बराबर 1111 यह बताओ क्या किसी गिंती का hcf कभी 0 भी हो सकता है बोलो हाँ या नहीं अंसर वन आएगा वन क्या किसी गिंती का hcf कभी 0 भी हो सकता है hcf highest common factor बोलो यास या नो क्या कभी 0 भी हो सकता है दुमन कुमारी दोने लाल चलो भाई कोसिस करो यार कोसिस नहीं करते हो न तो मज़ा नहीं आती बिल्कुल और जितने भी साथ ही हमारे इस सेसन को को देख पा रहें वह लाइक जरूर करें और म Verster को सब्सक्राइब कर लें अगर यूटूब του इक पा रहे है अगर तूइटर इंस्टाग्राम कहीं और देख रहें तो वहां पर हमें फॉलो करें क्योंकि क्ला से आपकी हर जग्ळा चलती है प्रिप्लेटफर्म पर साथ चलती है नग सै तो अगर आप सभी अभी तक % यार इस्टेडि को इंस्टाग्राम पे नहीं फालू कर रहे हैं तो आपने की सीख लिया लेकिन कब जब दो ही संख्याएं हो जैसे देखो यहां पर मानलो मैंने एक कुष्टन दिया क्या है वो कुष्टन 48 और 15 और यहां पर लिखा 10 अगर इनको गुड़नखंड विदी से हमें किसम करें तो कितना आएगा बताए सोच के कितना यहाँ अब हां घुड़नखंड विदी में क्या करेंगे यह सबसे पहले हम क्या करेंगे पहले आज समझो लगड़न लगण भोकाव दी देखिए हम बहुत ही धीरे धीरे और सिश्टम से पढ़ायेंगे अगर आपको जल्द और पढ़ो सारा कोर्स इकठा दे दिया गया जो तुमारा मन करें वो पढ़ो समझ गए चलो तो इनके एक-एक के फैक्टर करेंगे 48-15-10 करेंगे अब अलग अलग कलाफ नहीं होगी जिससे की मस तरीके से समझ में आ जाए समझो तो इनका कोई फैक्टर बताए जल्दी से 48 का कि बीजय कुमार आप ही बता दो बच्चा चलो कितना आएगा रभी संकर इनके कोई फैक्टर बताए मुझे ही है कि यहीं तो होगा इनका फैक्टर की नहीं क्यों भाई यहीं होगा ना कमल दीब कमल दीब बच्चा पीवियर स्टडी अप्लीकेशन में जाओ आप सारा है यह फिर आप प्लेलिस्ट में चले जाओ प्लेलिस्ट में भी है लेकिन अप्लीकेशन में जो है वह प्लेलिस्ट म या पांच है या उससे अधिक है चाहिज इतनी भी है समझो यहाँ पर समझो तो इसमें क्या करना है यह चीज देखो सबसे पहले जो सभी में कॉमन है उनको हम ढूणते है जो सभी में कॉमन है तो आप देखो सभी में कोई कॉमन है गिंती बोलो यास या नो कोई गिंति सभी में common है या नहीं application का जो बच्चे course लेंगे उनको live class भी मिलती है मिलेगे जो live ऐसी बात नहीं है ठीक है live मिलेगी इस तरीके से इसमें 2-2 है इसमें तो कोई एट नहीं है नई है सभी नहीं कोई इन्तिखम नहीं वनकJiva नहीं है अ तो अच्छा petites गंब बाटर आप यह संजो कि इसका LCM होगा क्या बिना कुछ किये वैसे समझो क्या होगा LCM LCM का मतलब होता है वो छोटी फे छोटी संख्या जिसे से सभी कड़ जाए completely तो क्या होगा LCM सोचो थोड़ा बड़ा है नहीं सोच पाओगे तो जो दो या दो से अधिक में common हैं उनको गेरो जैसे दो इसमें भी है दो इसमें भी है मतलब वो जरूरी नहीं कि सब में हो कम से कम दो में हो बस जैसे इसमें 48 में भी था 10 में भी था तो मैंने गेर दिया अब ये पांच भी देखो दो में है इसमें भी है इसमें भी है ठीक है इसको भी मैंने गेर दिया अब जो जो मैंने घेरा है पहले उसको लिखेंगे जैसे दो और फिर एक पांच ये मैंने लिख लिया अब देखो हमारा छूट क्या रहा है बही या बाबू क्या छूट रहा हुआ इसकी चमक कमें का पूल तो है कि देखो चूट क्या रहा है अभी समय तीन चूट रहा था कि इसमें यह दो चूट रहे थे पांच बार कितनी बार पांच बार 22 तीन चार पांच कि इतना सब क्लियर है सबका गुड़ा कर लो एक में गहां पर समझो कि दो पंचे 10 तियाई 30 दूना 60 दूना 120 दूना 240 240 दूना भाई बहुत लंबा हो जाया गयार मुझे तो लग रहा है बड़ा लंबा हो जा रहा है चलो देखते हैं फिलाल जो भी होगा अगर इस तरीके से आपको समझ में आ जाये तो अच्छी बात है दो पंचे 10 10 तियाई 30 दूना 60 60 दूना 120 यहां तक देखो 120 हा रहा है और यह दो दूना जो 240 बता रहे हैं उन्हें यह समझना चाहिए कि क्या सभी गिंती से 240 विभाज्य है हां है कि इसका मतलब ठीक है बाराठ्थे कितना होगा कि भाई फिर यह अल्सियम गलत है इसका मतलब कि इसमें कहां गड़ बड़ा यह बताओ दो दूना चारद दूना आर्ट दूना आस उलर्फाञ़ यह बड़ा है न ऑन दो दूना चारद आर्ट दूना सोलज़ दूना इसमें भाई यह गलत न कॉर्वा रहा हुँ और वहां से फ्क्सका मतलब ofere यह बाभ बड़ हैं यह है कि 2-4-8-6-32-64 बन जा रहाए यह यह चीज नहीं द्हां दिया स्टार्टिंग में और बताते लगाते चले यहां से देखो 2-4-8-16-43-43 यहां पर 3 आएगा अब देखो एक 3 भी कॉमन हो जाएगा तो वैसे भी तो यहां एक ही 3 आएगा कोई दिक्कत नहीं है अगर इसको भी हम गेर दें तो यह भी क्या है एक ही 3 कॉमन है एक 3 कॉमन हो गया एक 5 कॉमन हो गया बाकी के जो मुप्त में बच रहे हैं व चलो ठीक है देख लेते हैं उसके बाद देखो इसी लिए मैं इसको बता रहा था कि जब दो या 2 से अधिक गिंती का निकालना हो तो इसमें लफड़ा फस्ट जाता है अगर दो ही गिंती का होता है तो आप बड़ी अराम से कर लेते हो लेकिन जब दो या दो से अधी गिंती का LCM करना हो तो यहां पर दिक्कत होने लगती है दो तीन और पांच इतना तो हो गया तीन बार यह दो और भी एक्स्ट्रा है ठीक है दो पंचे दस तियां तीस दूना साथ दूना एक सो बीस दूना दो सो चालीस देखिए इसका LCM दो सो चालीस आएगा यह कंफरम है क्यों क्यों क्योंकि अगर आप 45 से काटोगे 240 को देखो कट जाएगा कितना यह बताओ फांच आएगा लगब है बाहर तको ऐसे गना अगर दस से काटेंगे तब द्शना 10 15 से काटेंगे तब भी कट जाएगा यह गया यह बात समझ में आई कि समय यहीं समझ में अई gebruics होता है ऐसे ही समझना है समझ गए है सबी साथ जितने भी छात्र छात्रा है जुड़े हैं वह पीबियार स्टडी का टेली गराम चैनल जॉइन कर लें देखो कमेंट में लिंक आ रही है जा करके चाहे तो फटा फटा भी जॉइन करके आ जाए और टेली गराम चैनल पर लिंक पहले दी गई है कलास की ऐसी बात नहीं को आझागे जैसे टेली गराम चैनल में जाओगे वहां से लिंक भी गई है यही कलास की फिर से आ जाओगे आप चलो तो यह हो गया आप सिख गए को अब इसी में लगे हाथ हम लोग क्यों नाजमालें hcf कितना होगा HCF कितना होगा दिख तो रहा है ना क्लियर चलो इन सब का HCF बताओ देखो बच्चा जो जो सभी में common है पहली बात HCF का मतलब ऐसे नहीं चलेगा हम ऐसे नहीं चलेगा HCF के लिए सभी में common होना जरूरी है रेनु बरत वाज कुछ समझ में रहा है HCF के लिए सभी में common होना जरूरी है ललित कुमार बच्चा तुमारा इंटरनेट नहीं चल रहा बाबु ठीक है अपना इंटरनेट सही कर लो सब कुछ अच्छा चल रहा है उमारी तरफ से कोई दिक्वत नहीं है देखो समझो इसमें सब में कोई गिंती कामन है ही नहीं कि जो तीनों में हो हाँ एक गिंती कामन है सब में जो मैंने नहीं लिखा था वन क्या है वन वन सब में रहता हमेशा लेकिन इसका कोई यूज नहीं इस वज़ा से मैंने नहीं लिखा तो इसका हसी आप क्या हो का वन हो क्या होगा वन होगा है अगर कुछ लोग सोच रहे होंगे दो तो का मतलब जानते हो दो से दस कट जाएगा दो से पंदरा नहीं कटेगा अगर यह पंदरा नहीं होता कोई संख्या होती तब इसका 2 हो सकता समझ गये ना तो नहीं समझ में आता ना और चैस् vors आई कौशन में घ्रगय कोईनरे यहां लुक्त आहिए खरख्याण यहां आजवाइन करो आएगा हां महां पड़ो फिर मोधा इस अन है अच्छा एक बात बताऊ अगर अब इनकास केफ करना ओ तो क्या होगा जोती शिंग्ह बहुत अच्छी बात है मैं देर करती नहीं देर हो जाती है अच्छी बात है देर हो जाती है देर कोई करकता है जानके थोड़ी चलो बताऊं अब इनका HCF कोई बताया निवन सीतल चोधरी कोई अनिवन अब इनका HCF कितना आएगा देखो जो सब में common हो वही HCF होगा अन्य था कोई भी HCF नहीं होगा चलो HCF means highest common factor बहुत अच्छे very good बरसा अभी तुमको बताएंगे कौन किस क्लास में है किसके साथ हुई किसके नहीं हुई किसके तैयारी हो रही है अशरी detail अभी दूंको देंगे हम लिख के रुको एक मिनिट चलो दो सब में है बाकी one भी सब में है लेकिन one का कोई मतलब नहीं क्योंकि इससे उत्तर पर कोई फरक नहीं बढ़ता है हां इसका epic क्या होगा दो होगा समझ गए ना क्या होगा दो होगा इस तरह से आप लोगों को बिल्कुल system से समझना है मैं समझ गए ना कि तो मुझे लग रहा है कि आप कर लोगे तीन या तीन से अधिक SBJ कर लोगे ना कर लोगे तो चलो फिर लगे हाथ कुछ और कर लेते हैं देखो यहां पर समझो भाई बीड़ रही है इसलिए थोड़ा सा यह मैनेज करना पड़ते हैं आपको पता है भारत सरकार में यूपी सरकार में नहीं यूपी सरकार टूचिल्डरेन पॉलिफील आने वाली है जान रह 10 28 और यह सभी सम ले लो इनका LCM बताओ कितना आएगा इनका LCM कितना आएगा अच्छी बात है बर्मा जी बदाई हो चलो देखिए सभी के आप अलग अलग फैक्टर करोगे अलग अलग और फैक्टर करके जो सब में कामन होगा उनका हिसाब करोगे कि चलो सब के फैक्टर कर लो दो दूना चार दूना आठ दूना सोला क्यों भाई शोला अगर गलबडा न जाएगा अब देखो इधर साइड में समझो यहाँ पे समझो दो पंचे दस दो दूना चार और यह चार सते अठाइस इसका भी फैक्टर कर लो तीस का तो दो दूना चार नहीं होगा दो तीयाइण छे पंचे तीस इनका LCM कोई बताएगा anyone कि देखो जो दो या दो से अधिक में common हैं उनको पहले लिखोगे ठीक है समझ रहे हो ना तो दो या दो से अधिक में कौन-कौन कामन है भाई या दो देखो इसमें common है इसमें भी यानी इसमें साव में डो है कि आ उसके बाद ये दो देखो इसमें है जरू है जरू है नहीं कि सम्में हो पांँ देखो इसमें भी इसमें भी है as long Just 1 संख्या का होना चाहिए उसको आप घेर दोगे ठीकत बच्चा han साथ तो के विलला एकल उता है क्यूंब थे लिए अधिक जगह के और कव्णों बच राएका चाहि थे नहीं तो दो दो की कितना जोड़ी बनी एएक बाई सब में है एक दो की जोड़ी बनी है दो में है और एक तीन का जोड़ा बना एक पांच का बना है ये तो वो है जिनकी जोड़ी बन गई है और जो आप लोग हम लोग जैसे अकेले सिंगल बचे हैं उन लोग को भी यहाँ पर ले लो भाई उनको मत छोड़ो ये तकलीफ होगी ने तो ये बचे हैं और ये भी एक बचे हैं हां बस है हो गया ना सभी चलो सब का गुड़ा कर लो चलो संजो तिए सभी से अभी एकुछ गणार रहा है जो तीनों में कॉमन था उसको लिखा जो दो में कॉमन्ठ यहाँ पे यहीं किसमें कि साथ में क्यों सही है ना तो बारह सते चौरासी आठ सो चालिस आएगा यह बताओ आठ सो चालिस क्यों आया क्या इससे छोटा में नहीं काम चल रहा था का इससे चोटी गिंती भी आती लेकिन इसमें क्या था इतो कोनो 283 भी बता रहा रहा है 283 से कटेगा का फिर गडबड है कहीं 283 से कटेगा बताओ पहले बहुत पागल पागल हो यार तुम लोग सही में 280 होगा ही नहीं क्योंकि 283 से नहीं कटेगा और LCM का मतलब होता कि सबसे कट जाए 283 गलत है यह के जी गलत है चलो उमे सुकला ठीक है देखे इसमें मामला का जोला इसलिए फस गया इतना लंबा कि जो यहां पर 28 और 24 हो गया क्योंकि अगर 10-30 और इसके करम में होता तो बहुत चोटा सा इसका LCM हो जाता बहुत बड़ा नहीं होता अच्छा अगर इसका ऐक शॾ एसीयफ बोलें तो क्या आएगा है इसे कितना आएगा इसका नहों अन्यखक जिनको नहीं आता है झीं को आता है उनकी तो बाती य morning वह तो आसमान से आगे क्या कहें वह दो नहीं बोलेंगा गया जहने तो चलो बताओ मतलब आस्मान में बैठके पढ़ेंगे और क्या बोलें देखो समझो यहाँ पर दो आएगा न कितना आएगा दो आएगा ठीक है देखान से बढ़ो बच्चों अच्छा तो बच्चों इसमें जो सब में कामन है वो है चेशियफ होता है रही है दो किसी वह और कोई गिंती नहीं जो सब में कामन हो तो एच-सीफ क्या है दोलोगे ना कर लोगे ना भाइया लोग हां अंकल आंटी भाभी सभी कर लोगे ना हां कर लोगे सभी ना चलो देखो इधर साइड मेए कि सभी जितने भी नए चात्र जुड़े हैं जल्दी से सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें तुरन देर ना करें चलो जल्दी करो फटा फट देर नहीं अब अब बहुत होगे आती कर दियो एकदम तुम लोग करते नहीं हो चलो इसका अंसर दो कोईशन नंबर ये त जिती महसूस हो रही पांच लिख लो चलो कि इसका उत्तर बताओ जल्दी से सभी कितना आएगा जल्दी बताओ वही देखो यार स्क्रीन और लाइट देखते देखते ना मेरी आख जो है वो साम तक फुरसप मांगने लगती है खैती है नहीं इससे ज़्यादा आप नहीं अब बहुत हो गया कोई बताया इतना देर में नहीं कहां गये तुम लोग छुप गये मैं थोड़ा ओल्डी स्टूडेंट हूं अच्छा ठीक है बुढ़ा गया हो तुम चलो अच्छी बात कि अरे मैं जान रहा हूं कि तुम पुराने हो पुराने का मतलब बुड़े भी बोल सकते हो तो ठीक है सब कुछ ना क्लास के बाद पर आप लोग भी आरे स्टडी अप्लिकेशन डाउनलोड कर लेना उसमें आपको सीरियल से सिस्टम से सारा कोर्स मिल जाएगा ठीक है जब यह कलास खतम हो जाएगी वीडियो देख लोगे उसके बाद आप गूगल प्लेश्टोर में जाना या डिस्क्रेप अब तुम लोग बड़े खराब इंसान हो नितेश कुमार बता रहे हैं उल्टा सीधा पता नहीं क्या और कोई कि उमेश महर्या भी जा गए हैं सोके चलो ठीक है मैंने एक सवाल पूछा तो इनकी सबकी ना नहीं मरने लगी नहीं बता रहे हैं पता नहीं क्या चाहिए अब मैं इसके आगे बताओंगा भी नहीं हो गया खतम कहानी चलो एक और भी लिख लो कुछ और भी चीज़ें बता देता हूं उसके बाद बंद जैसे 31 हो गया और 11 हो गया इसका LCM कितना आएगा जानते हो इसके पीछे एक फंड़ा है एक फंड़ा है वो मैं बताऊंगा भी HCF and LCM इसका बताना है देखो यह गिंती तो बड़ी है क्या होगा जरा सोच की बताओ एक विश्चन और भी ले लो जैसे मानलो 151 और यहां पर तीन इनका बताओ कितना आएगा सोच के बताओ सभी बताओ सभी बताओ देखो कोसिस करो यार तुम लोग मजा नहीं आ रहा है से इतना देर-देर में करोगे ना तुमारी साधी अगर तैयर रहीगे ना वी कैंसिल हो जाएगी जिसके पीछे पढ़े रहे तो 24 गंटे कुछ बच्चे क्या करते हैं ना पता है जो रात में कलास सीडूल रहती है कि अगले दिन चलेगी ना रात में बारा एक दूरी तीन ब बक्स में मैंने कहीं देखा था कहीं सुना था कोई मुझे बहेजा था लड़का इसक्रीन साट बोल रहा था सारा आपकी कलास में लोग ऐसे ऐसे चैटिंग करते हैं तो कर लिया करो ऐसी कोई बात नहीं मना नहीं कर रहें लेकिन यह जान लो कोई कभी-कभी देख भी लेत लली जोसी बच्चा तुम बहुत पढ़ने वाले होना तो कहीं अच्छा जगा देखो यहां पर पढ़ाई तो होती नहीं है यहां पर तो हम लोग बखवास करते हैं ऐसे खड़े हो के चलो बताओ देखो इसमें मैं क्या फंडा बताने वाला था वो यह था कि यह सभी जो चंख्याएं हैं आपस में किसी तरह से भाज़े नहीं है है ना तो इनका जो LCM होगा वो इनका गुड़नफल ही इनका क्या होगा गुड़नफल ही इनका क्या होगा? LCM होगा और अगर इनका HCF की बात करें तो इनका जो HCF है वो HCF कितना होगा? 1 होगा समझ गए ना? वैसे इनका भी देखो यह आपस में किसी भी तरह से भाज़े नहीं है तो इनका जो LCM होगा वो इनका गुड़नफल होगा गुड़न फल ये क्या होगा LCM होगा HCF कितना होगा बच्चा HCF 1 होगा सभी समझ गए ना किसी को कोई परसानी बैसिक क्लास में ये सब मत बोलो अच्छा भाईया ठीक है नहीं बोलेंगे यह सबसे लिए बोलते हैं ना कि इस तुम फ़्हण राओ इसमें कुछ लोग सोने लगता है इसे इसे तो मेरा मतलब यह रहता है ना कि वो थोड़ा सा जगडारी तवस्था में आ जाता है कि यह चीज उनके दिल में डारेक टक्कर मारती हैं कि वो जग जाते हैं अरे ये कौन सी मज़दार बात होने लगी बाकी पढ़ाई में थोड़ी मज़ा आती उतनी चलो तो मुझे लगता सकता को लुक्त लगता करने वाले हैं अगली खलात में बहुत अच्छे से करेंगे इस कल्यास में थोड़ा रलका पुलका यह बता है अप लोग लग एक्स्प्रेशन पढ़े वो बीज गणितिये बेंजक बोलो हाँ या नहीं पढ़े हो कि नहीं हाँ जैसे अगर यक्स का भाग करा जाए वाई में तो कितना आएगा यह सब पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो पूंग है अई हेट लब इसका का मतलब वहा भाई लिक्रे यह है लप सर अब अगर आइएट सर लिखो तब इसका मतलब निकले मुझे पता है तूम क्या कहना चाहते हो लेकिन वह वर्ड बंता ही नहीं है ऐसा तो कोई करेंगा कहां से देखो यहां पर समझो है मैं जैसे यह कुश्चन देता हूँ वह बहुत ही सिंपल सा है छोटा सा है नंधा सा प्यारा सा अगर इसे हमें यक्स से भाग करना हो तो इसका उत्तर कितना आएगा बताएगा कोई बहुत आसान है यह बहुत आसान है लेकिन यह सब के लिए नहीं आसान है जो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट है उनके लिए आसान है और जो आर्ट साइड के बायलोजी वाले हैं बड़ा राज बर्मा एक कमलेस रवी संकर कुलबिंदर कौर उसा बेभी और उसा अन्सुल बहुत लगरा दो लोग है इसमें कि क्यों दो लोग मिलके नहीं बता पारे उतना देर तक रवी संकर और कौन है यह किनका नाम है पता नहीं क्या नाम है तक नारायन महत्व कि थीक है बच्चा उनको करने का कई पहले समझो इसको पूरा भाग कसिन अगाल के ऐसे सकते हैं फिर दो गुड़ होगे एकस गुड़ है यकस को एकस यकस कट जाएगा फाइनल में दो एक्स बचेगा और यही क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा समझ रहे हो ना तो बच्चों अगली कलास में हम यही सब पढ़ने वाले हैं LCM HCF आपका लगबक सब कुछ हो गया खतम जो तीन अंग पांच अंग जो भी था सब कुछ लगबक खतम हो गया है तो अगली कलास में हम लोग यही सब सीखने माले हैं जैसे अगर एक मैं दूं यहां पर यह बता इसमें से कितने कर लेंगे तीन एक्स प्लस प्लस पह भाई पूरा लिकने तो दोख आये इसमें अडंगा मचा रहे हो देखो तीन एक्स प्लस वण कहां तक जाए गई बस बस नॉन इसके आगे नहीं अगर यह 12 एक्स का स्क्वायर प्लस 15 और प्लस वन हो तो क्या इसको भाग कर लोगे आप लोग जितने लोग कर लेंगे बोलो यस जो नहीं कर पाएंगे बोलो नो कर लोगे बचवा की नहीं इसको कर लोगे बताना कमेंट करके ठीक है लसी यम निकालोगे 125 और 35 का देखो भाईया लसी यम का मतलब होता है वह चोटी से चोटी गिंती जिससे यह दोनों कट जाए तो वह होगा पांच कितना आएगा पांच लसी यम नहीं होगा गदों सब्सक्राइब हो हुगा क्या होगा है यह steak will फोगा पहले साल स्वें निकाल लो ऩाइज 15 हुर 35 olsun निकाल लो पाँच से काटो 25 सब्सक्राइब से काटो 155 पंच 125 सब्सक्राइब कितना होगा 125 सब्सक्राइब गटना होगा 875 होगा उमेश सुक्ला तो एक सो पचीस का साथ में बुड़ा करो कि 125 का साथ में कर लो चाहे तुम्हें काम करो 25 का 35 में कर लो तो वही बात हुई कि साथ से करो साथ 35 भाही रुख जाए मिनट बिल्कुल मुझे भी लग रहा है यही होगा ठीक है 845 ही होगा ऐसा मुझे भी लग रहें आप लोगों को देखो यार गुड़ा भाग तो आना ही चाहिए साथ से गुड़ा करेंगे साथ 35 साथ दूना चाउदा तीन सतरा आसी लाया है एक साथ एकम साथ एक आर्ट तो इन दोनों का जो लसी एम होगा 875 आएगा कितना आएगा 875 आएगा और हंड्रेड और पचास जीरो फिफ्टी इसका दोनों का जो मैक्सिमाम जो बड़े से बड़ा नंबर जिस्ससे यह दोनों कट सकें से पचास आएगा बादू कितना आएगा 50 से बढ़ि कोई ऐसी संख्या नहीं है जिससे यह दोनों कट जाहें तो यहांएगा पचास इस तरह से आपका अंसर इतना आएगा लेकिन यह फाइनल नहीं एक परकार से इसे आप उत्तर लिखने के पहले सिंप्लिफाई भी कर सकते हो या फिर ऐसे भी छोड़ सकते हो जैसे भी कंडिशन रहे लेकिन एक की जब और समझो अगर ऐसे कुजिशन दिया है जो भी तो ऐसे लिख तो ठीक है इसको कुछ न खुड़ो कोई सिंप्लिफाई करने की जरूरत नहीं है आप चाहते तो यहां से भी कर सकते थे उपर से समझ रहे हो ना प्रिश्टर आई लब यू नाम थोड़ा अच्छा से रगलो ढंग से तुम्हारा नाम बोलेंगे तो कोई दूसरा चिड़ जाएगा इनका नाम ही है क्या नाम है मालूम है आई लब यू इनका नाम है वाकि इनका और कोई नाम नहीं है चलो होगा तो बलाक कर दो बाई तो करने दो इनको नाम बोलओ ना इनका कमेंट बोल चलो आगे देखो यह ओगया विलकुल ना बदलो कोई दिकत नहीं करनेत है क्या मादम पराएगी तो अब बोलते इंका काम हो जायेगा इनका ही मतलब है नितुछा डूसरा्णो और कभी पूरा हो जाए कहीं से अच्छा एक बात और बताओ यह थोड़ा सा अलग है ना कुश्चन कि आप लोग अब कर लोगे ना इस टाइप में कि नहीं कर पाओगे देखो यार अगर गड़ित सीखना है तो हर चीज स्टेप बाई स्टेप लेकर चलना जरूरी है और समझ सोचके भी चलना है यह नहीं कि बसस्टुबा उठे गड़ित में लग गए हर समय गड़ित में लग गए नहीं ऐसे काम नहीं चलने वाला कि जो हाइब आए करें उसे हटा दो भाई कमेंट से तुरंध हटा दो देर ना करो चलो अगला है साथ जीरो बहत्तर यानी और एक्ठी हमा है पंद्रह और रहमा है पचासी और यह कितना बारा चलो बताओ इनका लसी में बताओ कितना एगा जल्दी करो सभी अधेश जी बताओ इनका लसी में बताओ सभी बच्चे जल्दी करो उसके बाद फिर हम आगे बताते हैं बहुत सारा टॉपिक है बहुत कुछ पढ़ना है गडित में हां बहुत कुछ पढ़ना है बेटा अधेश अगर पढ़ाई कर लोगे ना जी अब भी अब सब मिलेगा तुमें साधी भी है ृस बन जाओ तुम बोलते हों और रहीं कोई बने सबसक्राइब पर ना अगर तुम कुछ कर जाोंगogenous तूं को पकड़ पकड़ बनेंगे नहीं बन जाओ तुम ने आपका अंसर पूछा है कोई बताया हरेंद्र बता रहें ठीक है कि आयूस्त कि लसी माफ सेवन्टी टू एंड एटी फाइव तो सेवन्टी टू एटी फाइव का निकाल लो उसके बाद क्या करोगे 15 और 12 का कि इसमें स्याही पड़ी ती कुछ मालूम नहीं है दोनों चल रहा है आप देखो समझो यहां पर देखो आप वह कमेंट कर रिपलाई कर लीजिए आप यहां पर बार बार वह टेली गराम कर लिंक को गरना दीजिए इस्टर एडिटर मैं लिंक उपर पिन कर दिया हूं कि इतना आएगा लसी एम करना इन दोनों का भाईया देखो यह समसंख्या इनका यह बहुत रियर केस में निकलेगा बहुत लंबा चोड़ा निकलेगा यहां पर समझो इनका लसी अगर हम निकाले यहां पर देखो आपके सामने ही आ रहा है यह दो से कटेगा जब तक काट डूँचाएगा लिटी फाइव तो से कट लो अठारा आएगा एटी फाइफ है फिर दोसे काट लो नो आएगा जिबाइव उतारते जाओं पर तीन से ब्था बच्चा तीन दूल आछा यह साल्ब में क्या बताओं इसको ंस बकर सकते हो लेकिन यह होने वला नहीं अए अ यह साल्ब नहीं होगा तो और आगे क्या करो इसको और भी काटते जाओ जब तक कट रहा है आप देखो अगर इसको हम सार्ट कट में आपको बताना चाहते तो उपर से ही आप कर सकते थे क्योंकि यह दोनों दूसरे से संबंधित हैं नहीं इनका जो LCM होगा इनका गुड़न का है चका करना तो सबको मालूम है takie विल्कुल बच्चा वाला कोश्चन है इस तो यह बच्चा बाला ही लिकिन को नहीं आता ना उनके है क्या क्या होता है तुम्हें मालूम हो मित इन आप घ्रथा कि Mitgef क्लासट пять क्लफारतéta सिखटीवान एंड कर लोगे प्लेक्सिमन नंबर क्या हो जाएगा भाई यह एक सट वीश नीचे तीन यह उत्तर होगा भी भीगा है तो एक बात मुझे यह बताओ आप लोग यह सीख गए कि नहीं सबी बताओ आप कर लोगे ना इसी तरह से आप लोग एचसी एफ भी कर लोगे लेकिन अब इसमें एचसी एफ ऐसे नहीं करने वाले हैं चलो थोड़ा सा एक अलग टॉपिक आप से डिस्क्रस कर लेते हैं क्योंकि आप गड़ित पढ़ने आये हो भीया गड़ित में सब कुछ पढ़ना होता है जो लोग काफी हाइफ हाई वाले हैं उनसे भी थोड़ा सा बात कर ले तो यह बताओ बच्छा लोग आप आप इसक साइन 45 अंस का मान क्या आएगा जल्दी करिए बताइए अब यह टॉपिक आगे कल इसके पढ़ेंगे आज इसमें कुछ और पढ़वा रहे हैं इसको पढ़ो ध्यान से पहले प्राइन 45 अंस का मान क्या होगा अब यह इस पार्ट से सम्बंधित नहीं है यह मैं वैसे इक्स्ट्रा करवा दे रहा हूं बीच में इससे कोई मतलब नहीं उस पार्ट से चलो यह मत सोचना किये तो इसमें कहां से आ गए है अमिनाक्षी जी कमेंट आ रहे हैं हमित तुमक किसी से मत बताना जो को मैंने सिंपल सा कुछा इसका अंसर कोई नहीं बताया टेकनिकल लाउंडा एक है वो बता रहा हो भी गलत है यह मैं जो वर्ट मुह से बोलता हूं न यह इनका नाम है आप देखो कमेंट में आ रहा है मतलब जो बोले वह वेकार है इसा इसा नाम रखके प्रियंका है प्रतिभाह गलत है इसका लोगे न इसका एक तरीका होता है वह मैं आप लोगों को कहो तो बता दूँ मैं साथ हन्स साइन जीरो डिग्री साइन नबबे डिग्री यह सारी चीजें आपको क्या करना होता है याद करके चलना होता है समझ करके कैसे समझना है मैं चलो एक साट कट में सब बता देता हूं बच्चा इसका जो मान आएगा बाबू अपान अंडरूट दो आएगा कितना आएगा वन अपान रूट टू आएगा जिनको नहीं पता वो नो लिखके कमेंट करें या ओ नो हम जान जाएंगे कि आपको नहीं पता है पेगम जी आ गई आप अच्छी बात है कि आप आई तो कम से कम देर लगी आने में तुमको लेकिन सुकर है कि तुम आए तो चलो आपी का तो इंतजात कि पीछे हो गया कई कि देखो समझो जिनको नहीं आता मैं बता रहा हूं इसका मान एक बटा दो होगा किश कम मान अंडरूट तीन होगा जी रोग säger money होगा लेकिन यह होता कैसे आपका हो गई लपड़ा याद कौन करेगा की याद नहीं करना है तुम्हें समझेना है एक मिनट समझलो कभी भूलेगा नहीं इसको याद करना नहीं है प्राइब लंका जल में पता क्या हुए द कि बच्चछ बठ़ कि इतने पास साधी और है इनको नहीं पता कि पढ़ क्या रहें चलो तो अब हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इन्हें निकालोगे मतलब समझोगे कैसे याद करना है आपको समझना है कबसे पहले आप अपना प्रसाइड में क्या लिखोगे बच्चा इधर साइड में लिखोगे साइन यहां पर तुम क्या लिखोगे जीरो डिग्री में निकलेगा तोक रेट में निकलेगा जैसे समोसा निकलता है न पकौड़ा कराही तेल-गरम हो जाता ही पकथे डाल देते हैं चान चान निकलते हैं उसमें एक एक नहीं निकालते के दुकान हूं चलती वैसे हम क्या करेंगे इसा हैा निकाल ticket करेंगे जेर striving करेंगी इस नंबरिंग मतलब इनके निचे जीरो से चार तक गिनती लिख दो कि अब सब मान आये गई कट्ठे आ जाये ग़ característ कारा मान एक साथ आएगा देखो जब नहीं रहाएं यह कि पच्छा इनके नीचे नंबरिंग करें नंबरिंग मतलग करें करने के बाद सब को चार से बाग करोगे यह स्टेफ है देखो दवड के भी आ जाएगा आप चाहो ना परिक्षा में इसे चुटकियों में कर सकते हो समझाने में थोड़ा टाइम लगता है उसके बाद इनको सिंप्लिफाई करोगे बगवा तो यह जीरो आएगा यह वन अपान फोर ही रहेगा यह लूंडा कट पिटके वन अपान टू आ जाएगा यह थिरी अपान फोर आएगा यह वन आएगा लाइफ टाइम में क्या करोगे सबके वर्गमूल कर लोगे बस हो गया तेल गरम ह हुआ पाल डाला की पकोड़ा निकला अब इसका क्या हुआ इसका वर्गमूल जीरो का जीरो वन का वर्गमूल वन टू कट फोर का टू अनपान टू कि वन का वर्गमूल वन टू का वर्गमूल निकलेगा नहीं बैचारा फंस गया अंदर में पिरी का वर्गमूल पतेल जी बहुत बहुत बधाई हो बर्थडे कि आपको बुकुसरो तरक्की करो साधी हो जाए तुम्हारी सबसे पहले चलो मिला लो जिनके पास तिरकोड मिती की किताब है जिनके पास तिरकोड मिती की किताब है मिला लो कहीं सर्च कर लेना गूगल पर वाट इस तरह से आप क्या करोगे कास वाला भी निकाल लोगे बताएं कि ना बताएं बताएं यह बच्चा मुझे पता ही इसका बर्थर्डे बर्थर्डे कुछ नहीं बहुत गद्धा है एक दम निकम्मा टाइब का यह रोज कुछ ना कुछ नया नया मैटर लेकर आता जिससे लोग पढ़ाई छोड़ करके इसके कमेंट पर आ जाएं कुछ नहीं मुझे मालूम है अब मैं पूछूंगा और तुम बताओगे ना बताओगे ना तो भी लात खाओगे अब मतलब समझ गया कि नहीं आपको क्लास में बोलना नहीं चाहिए लेकिन जो यहां हमारे यहां पढ़ने आते थे उनको मालूम है कि चलो इसका मतलब कुछ और होता है तुम समझो के कुछ और अब चलो बताओ साइन पैतालीस का मान कितना आएगा जल्दी बताओ कि चलो साइन 45 का मान कितना आएगा कि निकल लो यहां से जिसका बर्थड़े है सालगीरा है जो कुछ है सब लेके निकल लो यहां से चलो डॉन डिस्टर्ब हाँ ठीक है है तो अब हो गया खतम जाओ मना यहां डिस्टर्ब ना करो निकल लो कि मैंने क्या पूछा साइन साट का मन क्या होगा नहीं पता है मत बताओ अब यह क्या करेंगे सब लोग इनको बर्थड़े 20 करेंगे तो यह सब को थाइंग से बोलेंगे मतलब हम बैट के अलुची ले अब हम पढ़ाए ना इनका यह मतलब है हां कि क्या बताऊं मैं रूप जाए इसको मैं पकड़ के बला कर रहा हूं एक दम पर्मानेंट चलो देखो यहां पर समझो मैंने क्या पूछा आप से जो पूछा वो तो तुम बताए नहीं अब साइन कमान निकालेंगे जीरो तीस पैटालीस ताट अब ठीक है समझो इस कर लए फैट लेकर खुन्तव कर देंगे तुरंब म्हां क्या से लेकर करके फॉर तक उसमें इनवां को से लेकर फोरटर्ट की गिंथे ना को सब्सक्राइव मतलब तो उल्टा करों के उनसे शुरू करके पॉर चुर से शुरूगत्याइड मैं इसमें तुम इधर से जीरो से शुरू करोगा चार से करो कि इनको सैंप्लिफाइ ना-98 सब कर लो कर लो कर लो एंडरोट तीन चार को कवर्गमूल दो एग बटा दो कर मुल एक होजाएगा दो कवर्गमूल दो होगा कि एक को एक चार कवार्गमूल दो जीरो का 0 पूचेगा बता देना साट कॉस्ट जीरो ऊ सकामानवान था उत्ती संसकामां रूत तीन स्पाट दो याद कर्लो अ कॉस्त है सथीक Championships का होता है कि कह थे लगे कि राने में तुम को सुक्र है कि तुम आये तो इसको लाइट को लाइट चली गई और किसी को नहीं बुला रहे हैं